हम लोगों ने स्टार्ट किया था सेक्शन टेन कंपोजिशन लेवी। इसको composition scheme, presumptive taxation, flat rate taxation, scheme for small businessman भी बोलते हैं सेक्शन टेन को। इसमें कितने सबसेक्शन थे? One, two, two A, three, four और फाइव। टोटल कितने सबसेक्शन थे इसके अंदर? छः सबसेक्शन थे इसके अंदर। जैसे नॉर्मल स्कीम में क्या होता है कि मैंने बताया था आपको कि हम लोग टैक्स पे करके आते हैं और फिर सामने जब सेल करते हैं टैक्स कलेक्ट करते हैं और जो पे करके आते हैं उसका क्या ले लेते हैं हम लोग आईटीसी, और जो नेट होता है गवर्नमेंट को पे करते हैं। लेकिन कॉम्पोजिशन स्कीम में जो भी हम टैक्स पे करके आते हैं उसका हमको आईटीसी नहीं मिलता, इसलिए अपनी कॉस्ट हम जो टैक्स पे करके आते हैं उसको भी अपनी कॉस्ट बनाते हैं। यानी कि ये दस रुपये हमने यहाँ ऐड किया जो हम टैक्स पे करके आते हैं, कॉस्ट कितना हो दो सौ दस रुपये, लेकिन यहाँ पे कॉस्ट कितना था दो सौ रुपये, क्योंकि ये दस रुपये हमको आईटीसी मिल जाते हैं, इसलिए अपना कॉस्ट नहीं मानते। और फिर जितना की वैल्यू पे आप सेल करते हो उस पर आप टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते, कस्टमर से टैक्स नहीं ले सकते। जो भी वैल्यू आएगी उस पर जो भी रेट होगा वो अपनी जेब से एक परसेंट, पाँच परसेंट या छः परसेंट जो भी रेट आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा आप गवर्नमेंट को पे करेंगे, अपनी पॉकेट से पे करेंगे। और यहाँ पे टैक्स इनवॉइस इशू ना करके बिल ऑफ सप्लाई इशू करते हैं हम लोग कंपोजिशन डीलर वाले। फिर सेक्शन टेन सबसेक्शन वन था हमारे पास, subject to section nine three nine four, यानी कि अगर आरसीएम के प्रोविजन एप्लीकेबल होते हैं कॉम्पोजिशन डीलर पर तो उनको आरसीएम में टैक्स पे करना होगा, उसका भी उनको आईटीसी नहीं मिलेगा। किसको? कंपोजिशन डीलर वालों को, इनको आईटीसी मिलता ही नहीं है। और कब पर्सन एलिजिबल होगा फॉर कॉम्पोजिशन स्कीम? अगर उनका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में कितना preceding financial year P F Y उनका टर्नओवर, यानी कि क्या बोलेंगे एग्रीगेट टर्नओवर कितना है, अगर मैक्सिमम वन पॉइंट फाइव करोड़ तक है तो इस साल वो एलिजिबल है कॉम्पोजिशन स्कीम में। टैक्स पे करना होगा अपनी जेब से। एक परसेंट किसके लिए है? मैन्युफैक्चरर के लिए, ट्रेडर के लिए, यह है रेस्टोरेंट सर्विस के लिए और यह है सर्विस प्रोवाइडर के लिए, service provider. Section ten sub section one, section ten sub section one, section ten sub section one. लेकिन सर्विस प्रोवाइडर के लिए कौन सा सेक्शन था अपना? Section ten sub section two A amended वाला। मैन्युफैक्चर पे एक परसेंट, रेस्टोरेंट सर्विस पे फाइव परसेंट, अदर सप्लाई यानी कि ट्रेडर पर एक परसेंट।
यहाँ पे क्या ऑफ टर्नओवर इन स्टेट और UT, of turnover in state और UT, of turnover in state और यूटी। अभी इसके ऊपर हम आएंगे। यहाँ पे क्या लिखा हुआ ऑफ टैक्सेबल सप्लाईज, वही बात करेंगे इसके ऊपर। यहाँ पे स्टार लगा देते हैं, क्योंकि कोई चीज़ हम कट करके फिर उसको पढ़ते तो हमको ज़्यादा याद रहता है वो चीज़। जैसे कॉम्पोजिशन डीलर को सर्विस देना अलाउड नहीं था, जैसे कोई भी मैन्युफैक्चरर हो, ट्रेडर हो, कौन हो ट्रेडर हो, तो कहीं ना कहीं सर्विस दे रहे थे, चाहे एक ही परसेंट हो, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सर्विस देना पड़ता था। तो गवर्नमेंट ने फिर अलाउ किया कि हाँ ठीक है अलाउ करते, ये तो वैसे ही सर्विस रेस्टोरेंट सर्विस, ये तो सर्विस स्पेशली कवर किया गया। तो कितना सर्विस आप दे सकते हो, ten percent of turnover in state और UT in P F Y in preceding financial year और five lakh whichever is higher. फिर हमने एक एग्जाम्पल किया था। फिर हम लोग आ गए थे अपने सेक्शन टेन सब सेक्शन टू पर, सप्लाई ऑफ सर्विस में इंगेज ना हो तभी सेक्शन टेन में रजिस्टर रजिस्ट्रेशन देंगे। क्यों? क्योंकि सर्विस प्रोवाइडर के लिए क्या आ गया था section ten sub section two A. लेकिन अगर मैन्युफैक्चर ट्रेडर हो तो कुछ लिमिट बताया भी टेन परसेंट और five lakh which is higher आप सर्विस दे सकते हैं। आप five petroleum product alcoholic liquor for human consumption यानी कि crude petroleum, H S D, motor spirit, aviation turbine fuel, natural gas, इन सब के सप्लाई ना करते हैं तो आपको हम नहीं देंगे कंपोजिशन स्कीम। आप इंटरस्टेट सप्लाई ना करते हो। E C O registered to collect T C S under section fifty two, अगर आप ई सी ओ के थ्रू सप्लाई करोगे तो भी आपको हम कंपोजिशन स्कीम नहीं देंगे। इसमें भी एक पॉइंट है। मैन्युफैक्चरर ऑफ गुड्स नोटिफाइड, अगर कौन हो आप मैन्युफैक्चरर हो किसके, ice cream, pan masala, tobacco, aerated water या fly ash bricks, fly ash block, bricks, building bricks, tiles, तो भी हम आपको नहीं देंगे। अगर किस कौन हो आप मैन्युफैक्चर हो, manufacture of eight notified product, तो आपको हम कंपोजिशन स्कीम नहीं देंगे। अगर आप C T P casual taxable person, N R T P non resident taxable person, तो भी आपको हम नहीं देंगे। और फिर अगर एक से ज़्यादा स्टेट में आपने कंपोजिशन स्कीम ले रखा है तो हर एक स्टेट में आपके पास रेगुलर स्कीम, आपके पास हर एक स्टेट में कंपोजिशन स्कीम होना चाहिए। एक भी स्टेट में रेगुलर स्कीम हुआ तो आपको कंपोजिशन स्कीम से उठाकर हम बाहर कर देंगे। और फिर इन सारे लोगों का टर्नओवर भी 1.5 करोड़ से कम ही होना चाहिए। फिर casual taxable person N R T P के बारे में बात किया था हम लोगों ने। फिर सर्विस प्रोवाइडर, इन पे कितना रेट एप्लीकेबल होता है, सिक्स परसेंट, जैसे lawyer, C A, doctor, engineer.
फिर सर्विस प्रोवाइडर भी क्या था, subject to section nine three nine four, इनका पर भी आर सी एम लगेगा। लेकिन इनका एलिजिबिलिटी क्या था, प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में कितना एग्रीगेट टर्नओवर अगर फिफ्टी लाख रुपीज़ है, वहाँ पे कितना था one point five C R, यहाँ पे फिफ्टी लाख रुपीज़ है। तो ये कंपोजिशन स्कीम में आप ले सकते हो, आप पे कितना परसेंट लगेगा, सिक्स परसेंट। लेकिन आप सप्लाई नहीं करते हो किसके, alcoholic liquor for human consumption और five petroleum products, inter state out supply ना करते हो, ई सी ओ के थ्रू आप सप्लाई ना करते हो, मैन्युफैक्चर ऑफ स्पेसिफाइड गुड्स ना हो, C T P N R T P ना हो, और आपने हर स्टेट में कॉम्पोजिशन स्कीम में service as a service provider ही लिया हो। और अगर आपने रेगुलर स्कीम ले लिया तो आपको भी कंपोजिशन स्कीम हम क्या कर देंगे, बाहर कर देंगे। फिर ten three trader manufacture service provider पे और रेस्टोरेंट सर्विस, इन तीनों पर कितना लिमिट था, वन पॉइंट फाइव सी आर, इन पर कितना था, fifty lakh rupees in preceding financial year. क्या एग्रीगेट टर्नओवर, अभी देखते हैं एग्रीगेट टर्नओवर क्या होता है। फिर उसके बाद हमने टेन फोर पढ़ा था कि कंपोजिशन डीलर टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकता, अपनी जेब से उसको भरना होगा, इनवॉइस इशू नहीं करेगा, बिल ऑफ सप्लाई इशू करेगा, लिखेगा बिल ऑफ सप्लाई पर कि हम composition dealer not eligible to collect tax, और बाहर एक बोर्ड भी लगाएगा, उस पर भी साफ लिखेगा कि लोगों को बाहर से ही पता लग जाए कि ये कंपोजिशन डीलर है। फिर क्या था, कॉम्पोजिशन स्कीम ऑप्ट, और आप इलिजिबल थे तो प्रॉपर ऑफिसर आपके ऊपर क्या लगा सकता है, टैक्स और पेनल्टी। फिर हम किस पर आ गए थे, अपने एक्सप्लेनेशन पर। तो ये अपना एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं, एक्सप्लेनेशन वन। आप अपने आ जाइए पेज नंबर, बुक खोल लीजिए आप अपनी। आइए अपने बुक के पेज नंबर थ्री पॉइंट फोर पर, page number three point four, section two sub section six, किसके बारे में ये एग्रीगेट टर्नओवर, ये जो हम पढ़ रहे हैं अभी कि प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में क्या aggregate turnover less than one point C R और सर्विस वाले केस में fifty lakh, less than fifty lakh होना चाहिए, तभी क्या होगे आप एलिजिबल होगे तभी क्या हो गया, आप एलिजिबल हो गए फॉर कॉम्पोजिशन लेवी, एलिजिबल हो गए फॉर सेक्शन नंबर टेन के लिए। अगर आपका मान लीजिए अभी स्टार्ट ईयर होने वाला है ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव, कौन सा ये फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव, तो हम चेक करेंगे फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर। अगर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में अगर आपका टर्नओवर, या मैं बोलूँ एग्रीगेट टर्नओवर, अगर आपको लेस देन वन पॉइंट फाइव सी आर और लेस देन फिफ्टी लाख, ये किस केस में, मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर और किस केस में, रेस्टोरेंट सर्विस वाले केस में, और फिफ्टी लाख कौन से केस में, सर्विस प्रोवाइडर वाले केस में। अगर ये कंडीशन फॉलो करते हो तभी आप क्या हो गए, फाइनेंशियल ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव में एलिजिबल हो गए for section number four section ten, otherwise आप एलिजिबल नहीं होगे। अगर आपने फाइनेंस प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में अगर आपने बिजनेस ही नहीं कर रहे थे, आप लोग क्या बिजनेस ही नहीं कर रहे थे, तब तो आपका टर्नओवर कितना होगा, जीरो होगा। कितना होगा, टर्नओवर जीरो। तो zero, one point five C R और फिफ्टी लाख से कम है तो आप ले सकते हो। अगर आप बिजनेस कर रहे थे, अगर आपका टर्नओवर वन पॉइंट फाइव से फिफ्टी लाख से कम है तो आप एलिजिबल हो गए। इनके लिए कौन सा था, सेक्शन नंबर टेन वन, और इसके लिए क्या था अपना सेक्शन नंबर टेन टू ए। फिर बात करते हैं एग्रीगेट टर्नओवर में क्या क्या आता है अपना। Means aggregate value of all taxable supply excluding value of inward supply on which tax is payable by on reverse charge basis. तो यानी कि सबसे पहले आपका क्या आएगा, all outward supplies, all outward supplies, और इसमें क्या नहीं आएगा आपका, inward supply on which tax is payable by person on RCM, inward supply जिस पे क्या हो, आरसीएम लगता हो, आरसीएम लगता हो, ये नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि मान लीजिए एक पर्सन इसने इसको सेल किया और इसने क्या किया, परचेज किया, लेकिन इस पर क्या था, आरसीएम एप्लीकेबल था। अगर ये आरसीएम में टैक्स पे कर रहा है तो सेल तो इसकी, इसकी सेल तो इसकी तो परचेज है, वो बात अलग है कि इस पर आरसीएम का जो है नाइन थ्री नाइन फोर में कवर हो रहा है तो इसको आरसीएम में टैक्स पे करना पड़ रहा है, लेकिन सेल तो एक्चुअल में इस पर्सन की है ना, तो इस पर्सन की सेल थोड़ी है, वो तो बस आरसीएम में टैक्स पे कर रहा है, तो आपका नहीं आएगा। और इसमें क्या आएगा, एग्जेम्प्ट सप्लाईज लिखा यहाँ पे, क्या लिखा, एग्जेम्प्ट सप्लाईज।
Exempt export of goods or service or both and inter state supply of person having same permanent account be computed on all India basis. यानी कि क्या आएगा, एग्जेम्प्ट सप्लाई आएगा, एक्सपोर्ट आएगा और क्या आएगा इसमें, बट एक्सक्लूड। फिर इसमें क्या एक्सक्लूड कर दिया उन्होंने, सेंट्रल टैक्स, स्टेट टैक्स, मतलब C, C G S T, S G S T, I G S T, cess, ये सब कैलकुलेशन में नहीं होगा। क्यों? मान लीजिए इस पर्सन ने इस पर्सन को सेल किया, सौ रुपये की वैल्यू थी, दस रुपये सी जी एस टी, दस रुपये एस जी एस टी, कितना हुआ एक सौ बीस रुपये। तो हम खाली ये हंड्रेड रुपीज़ काउंट करेंगे, ये दोनों काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये क्या है टैक्स, ये हमारा सेल का पार्ट नहीं, तो इसको सेल की वैल्यू में कैलकुलेट नहीं करते हैं, इसको कैलकुलेट करते हैं अपनी सेल्स वैल्यू में। और फिर क्या लिखा है, एग्जेम्प्ट सप्लाईज। यहाँ ऊपर आएंगे पेज नंबर 3.2 पर, 3.3 पर यहाँ पे है एग्जेम्प्ट सप्लाई। ये कहाँ पे डिफाइन है अपना, टू क्लोज सेवेंटी नाइन में, two clause seventy nine exempt supply. Exempt supply क्या है, mean supply of any good service or both which attract nil rate of tax और which may be wholly exempt from tax under section 11 or under section 6 of IGST Act and includes non-taxable supply. यानी कि exempt supply मतलब exempt supply plus nil rated supply plus non taxable supply. क्या बोला, means supply of any good service or both which attract nil rate of tax, यानी कि नील रेटेड सप्लाई, और which may wholly exempt from tax under section 11 of और section 6 of IGST Act and include non taxable supply, यानी कि एग्जेम्प्ट सप्लाई, नील रेटेड सप्लाई और नॉन टैक्सेबल सप्लाई, ये सारी किस में कवर होती हैं, एग्जेम्प्ट सप्लाई में। और नॉन टैक्सेबल सप्लाई क्या होता है, मीन्स सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस और work which is not liable to tax under this act और अंडर आईजीएसटी एक्ट।
Non taxable supply मतलब alcoholic liquor for human consumption और five petro product. Nil rated supply वो होता है जिसपे क्या लगता है, जीरो परसेंट। क्या लगता है, जीरो परसेंट। जैसे यहाँ पे आप ले लीजिए मिल्क, फ्रूट्स और एग्जेम्प्ट सप्लाई मतलब जो क्या है, एग्जेम्प्ट है, यानी कि यहाँ पे एग्जांपल ले लीजिए आप सॉल्ट का, क्या ले लीजिए आप, सॉल्ट का। तो अगर सबको ऐड किया जाए एग्रीगेट टर्नओवर क्या बनता है, इन सबको ऐड किया जाए तो outward supply, exempt supply, exempt supply मतलब exempt supply, nil rated supply, non taxable supply, export other than inward supply जिस पे आरसीएम लगता हो, central tax, S G S T, I G S T, cess, ये सब क्या अपने एग्रीगेट टर्नओवर में काउंट नहीं होंगे। क्या ये दोनों अपने एग्रीगेट टर्नओवर में काउंट नहीं होंगे। तो इसको हम एक पेज पे लिख लेते क्रक्स कि सेक्शन टू सिक्स किसके बारे में है, एग्रीगेट टर्नओवर। ये आपका पेज नंबर थ्री पॉइंट फोर पर, यानी कि यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं, outward taxable supply, exempt supply. Exempt supply में क्या क्या आता है, एग्जेम्प्ट सप्लाई में exempt supply plus nil rated supply, फिर आपका हो गया एक्सपोर्ट, नॉन टैक्सेबल सप्लाई, और यहाँ पे आप ऐड कर लीजिए इंटर स्टेट सप्लाई। इसको नोट कीजिए, फिर जो एक्सक्लूड है उसको भी हम नोट कर लेते हैं। फिर यहाँ पे इसमें एक्सक्लूड्स इनवर्ड सप्लाई, जिस पर क्या लगता है, आरसीएम लगता है, क्योंकि वो अगले की सेल है ना कि हमारी हमारी परचेज है, हम खाली आरसीएम में टैक्स पे कर रहे हैं। C G S T, S G S T, I G S T, cess.
इतना नोट कीजिए। फिर आगे अपने पेज नंबर, यहाँ से हमारा सेक्शन टेन स्टार्ट हुआ था। और एक चीज़ यहाँ पे पेज नंबर है आपका थ्री पॉइंट फोर टू में एक्सप्लेनेशन में मैंने बताया था आपको यहाँ पर the value of exempt supply of for the purpose of second proviso, the value of exempt supply of service, value of exempt supply of services provided by way of extending deposits, loans and advances insofar as the consideration, in so far as the consideration is represented by way of interest और डिस्काउंट। यानी कि जो आप पैसा जमा करते हो चाहे सेविंग में चाहे एफडी में, उससे जो इंटरेस्ट आता है, तो जैसे मान लीजिए आपने क्या किया, बैंक को, बैंक में क्या किया, डिपॉजिट किया, और बदले में बैंक आपको क्या देगा, इंटरेस्ट। तो कहीं ना कहीं आप बैंक को डिपॉजिट दे रहे हैं, बैंक आपको इंटरेस्ट दे रहा है। आपने एक लाख का डिपॉजिट किया, बैंक ने आपको टेन थाउजेंड का इंटरेस्ट दिया। तो ये जो टेन थाउजेंड है ये आपका एग्रीगेट टर्नओवर में काउंट नहीं होगा। क्या इसको हम बाहर रखेंगे? तो एग्रीगेट टर्नओवर में काउंट करते वक्त जो टेन थाउजेंड इसको हम इंक्लूड नहीं करेंगे, यानी कि value exempt supply service provided by extending deposit in so far consideration represent by interest, इसको क्या करेंगे हम इंक्लूड नहीं करेंगे। Shall not be taken into account for determining the value of turnover in state और यूटी। और यहाँ पे क्या है, इसको हम एग्रीगेट टर्नओवर में काउंट नहीं करेंगे।
फिर अब आ जाइए अपने आप पेज नंबर 3.43 पर, पेज नंबर 3.43 पर यहाँ पे क्या है अपना सेक्शन 10 सबसेक्शन 2, और कौन सा पॉइंट है अपना, पॉइंट नंबर है अपना डी। कौन सा है point number D. He is not engaged in making any supply of goods service through an ECO who is required to collect tax under section 52। यानी कि वो सप्लाई ऑफ गुड्स या सर्विस ना करता हो, किसके थ्रू, ईसीओ के through. Who is liable to collect, who is liable to, uh, collect TCS under section 52, who is required to collect TCS under section 52। और सेम ये लाइन हमारे लिखा हुआ था पेज नंबर हमारा ये 3.44 पर, पेज नंबर 3.44 पर। सेक्शन नंबर कौन सा था ये, सेक्शन नंबर 10 सबसेक्शन 2A, और कौन सा पॉइंट नंबर था अपना, पॉइंट नंबर था अपना सी। क्या था पॉइंट नंबर अपना C. Engage, uh, engage in making any supply goods through ECO who is required to collect TCS. Same supply of goods या सर्विस है through ECO who is required to collect TCS under section 52। तो आपको क्या हम एलिजिबल नहीं होने देंगे क्या, तो फिर क्या लिख दिए यहाँ पे एलिजिबल, फिर not eligible to opt section 10। क्या not eligible to opt section 10, क्योंकि सारे पॉइंट कहाँ पे लिखे हुए हैं, एक्सक्लूड करके लिखा हुआ है कि जैसे कि आप इंटर स्टेट सप्लाई करोगे या नॉन, अ, टैक्सेबल सप्लाई करोगे, इंटर स्टेट सप्लाई करोगे या मैन्युफैक्चर ऑफ इन गुड्स के स-, सप्लाई करोगे या स-, सप्लाई गुड्स सर्विस करोगे ईसीओ के थ्रू हुई, अ, liable to collect TC under section 52, तो not eligible to opt section 10, ऐसा था।
तो अब आप आइए सीधा अपने पेज नंबर लास्ट में, यहाँ पे आपका बुक का पेज नंबर है 3.84 पर। यहाँ पे क्या है इसमें amendment, page number 3.84 पर। The Finance Act 2023 has come into force 31/03/2023. Most of the amendment made CGST IGST Act vide Finance Act 2023 would become effective only from a date be notified central government in official gazette. Such a notification has not been issued till 34/2023. Therefore, the applicability of otherwise such amendment for May 24 and or November 24 exam shall be enforced by SA by way of announcement. फिर क्या पे existing provision of section ten two D, section ten two D और section two A C, section ten subsection two A clause C are compared. For application such amendment for examination is made by ICS. Should, uh, students should read the following, uh, amended provision given here under in place of related provision discussed in the chapter. पहले क्या था, he is not engaged in making supply, यानी कि supply of good service through ECO required to collect TCS. फिर टेन टू ए सी में सेम लिखा हुआ है, engaging making any supply good service through ECO required to collect TCS under section 52। जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया था, हमने सेक्शन 9(5 स्टार्ट किया था ECO। एक तो ECO होता है जो क्या करता है, collect TCS under section 52, क्या collect TCS under section 52। और एक क्या होता है 9(5 में क्या करता है, पे टैक्स। क्या करता है 9(5 में पे टैक्स। इसमें मैंने क्या बताया था आपको, जैसे अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट, यहाँ पर मैंने क्या था चार सर्विसेज थी अपनी कवर, 1 2 3 4 थी। ओला उबर वाली अपनी, स्विगी जोमेटो वाला, और इसमें ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर, ये हो गया अपना transportation passenger, Ola Uber, restaurant service Swiggy Zomato, फिर एकोमोडेशन इन होटल, जैसे हो गया अपना मेक माई ट्रिप, हो गया अपना ओयो।
फिर अपना क्या था, हाउस कीपिंग सर्विसेज, जैसे अर्बन कंपनी यहाँ पे, ठीक। तो अगर इस चार प्लेटफॉर्म से अगर सर्विस दी जा रही है तो ECO liable to pay tax under section nine five, liable to pay tax under section nine five. लेकिन अगर गुड्स सेल किए जा रहे हैं इनके थ्रू तो ECO liable to collect TCS, liable to collect TCS under section 52। और फिर मैंने बताया था जो सर्विसेज यहाँ पे कवर नहीं हुई उसको यहाँ पे कवर कर दिया गया था, और उन यहाँ पे तो क्या हो गया, गुड्स था, जो सर्विसेज यहाँ पर नहीं थी वो कवर हो गई थी यहाँ पे। तो सर्विसेज जो वहाँ कवर नहीं है अगर वो इनके थ्रू सेल की जा रही, सेल किया जा रहा है, जैसे मान लीजिए कोई लेक्चर सेल किया जा रहा है अमेज़न के थ्रू, तो यहाँ पे भी ECO liable to collect TCS under section 52, right. तो यहाँ पे क्या बोल रहा है ये, अगर इंगेज इन मेकिंग गुड्स और सप्लाई, क्या अपना सेक्शन टेन टू डी और सेक्शन टेन टू ए सी अगर इंगेज्ड है इन सप्लाई ऑफ गुड्स और service through ECO liable to collect TCS under section 52, liable to collect T C under section 52, यानी कि ये वाला और ये वाला, तो आप not eligible, not eligible for section 10, क्या not eligible for section 10। लेकिन इसमें फिर क्या आया, अमेंडमेंट आया, एक अमेंडमेंट। अमेंडमेंट में क्या बोला गया, देखिए आजकल कितनी सारी फैसिलिटीज़ हैं। अगर हम बोल दें कि अमेज़ोन फ्लिपकार्ट अगर आपके थ्रू कोई सेल कर रहा है तो आप उसमें फ़िल्टर लगा दीजिए कि वो पर्सन आपके वेबसाइट के थ्रू इंटर स्टेट सेल ना कर सके, क्योंकि कॉम्पिटिशन को अलाउड नहीं था इंटर स्टेट सेल करना, तो वो, वो क्या लगा देंगे, लगा देंगे फ़िल्टर या उसमें रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे ये पर्सन इंटर स्टेट सप्लाई नहीं कर पाएगा, इसको हम इंटर स्टेट सप्लाई का ऑर्डर ही नहीं देंगे। दिल्ली में है कंपोजिशन डे तो उसको दिल्ली के ही ऑर्डर आएँगे, मुंबई वाला तो मुंबई वाला ऑर्डर आएगा, यूपी वाला तो यूपी वाला ऑर्डर ही आएगा, उसको बाहर वाला ऑर्डर हम नहीं देंगे और ना ही उसका हम सप्लाई करेंगे। तो छोटे लोगों को बढ़ाने के लिए इतना अलाउ किया, ठीक है हम आपको अलाउ करते हैं, गवर्नमेंट ने बोला अलाउ करते हैं छोटे लोगों को, छोटे लोगों को कि ईसीओ के थ्रू, ईसीओ के थ्रू सेल्स कर सकते हो ओनली गुड्स का, ओनली इंट्रा स्टेट। क्या बोला अब लीजिए, गवर्नमेंट अलाउज छोटे लोगों को, यानी कॉम्पोजिशन डीलर को, क्योंकि छोटे लोगों को भी थोड़ा पढ़ाना था, छोटे लोगों को ईसीओ के थ्रू सेल्स कर सकते हो ओनली गुड्स का, only intra state, not inter state. यानी कि अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट, आप इनके गुड्स को इंटर स्टेट मत सेल करना, ओनली इंट्रा स्टेट जो आएगा ऑर्डर उन्हीं को आप सेल करना, यानी कि इनको बताना कि आपका ऑर्डर आया, इंटर, इंटर स्टेट से ऑर्डर आए। मान लीजिए दिल्ली का कॉम्पोजिशन डीलर है, दिल्ली का कॉम्पोजिशन डीलर है अमेज़ोन, अगर दिल्ली से ऑर्डर है तो ही इनको बताना, अगर पंजाब से यूपी से है तो इनको मत बताना। अगर पंजाब से अब आया आपने इनको बता दिया, उन्होंने सप्लाई कर दिया, तो ये क्या कर देंगे, इंटर स्टेट सप्लाई, और इंटर स्टेट सप्लाई इनको अलाउड नहीं है। तो ये किसमें आ जाएंगे, रेगुलर स्कीम में आ जाएंगे। तो फिर अमेंडमेंट के बाद क्या लिखा हुआ है, he is not engage in making any supply of goods को काट दिया है। Service through an ECO required to collect TCS under section 52, यानी कि आप ईसीओ के थ्रू सर्विस सप्लाई नहीं कर सकते, required to collect tax under section 52, यानी कि गुड्स वाला आप ये वाला अलाउड है तो आपको कमर्शियल स्कीम से बाहर नहीं करेंगे। ये वाला अभी भी आपको क्या है, डिस अलाउड है। क्या है आपको, डिस अलाउड। और यहाँ पे तो नाइन फाइव में ही ईसीओ की लाइबल है टैक्स कलेक्ट करने के लिए और गवर्नमेंट को पे करने के लिए। तो ये छोटी सी अमेंडमेंट थी, इसको आप नोट कर लीजिए यहाँ से, ये आपने यहाँ से। फिर चलते हैं अपना जो एक्सप्लेनेशन हमने कल छोड़ा था, पेज नंबर है अपना, पेज नंबर है ये 3.44 पर, एक्सप्लेनेशन 1, सेक्शन 10 सबसेक्शन 5 के नीचे एक्सप्लेनेशन 1, इसको नोट कीजिए फटाफट।
टेन टू डी ये रहा सेक्शन टेन टू डी पे हमने स्टार लगाया था यहाँ पे, और सेक्शन टेन टू ए में कौन सा था अपना, टेन टू ए सी, ये रहा अपना टेन टू ए सी। इसमें अमेंडमेंट ही हमने इसको कवर कर लिया इसको।
भाई स्टार्ट करते हैं पेज नंबर 3.45 से, एक्सप्लेनेशन 1 एंड 2। फिर इसके बाद स्टार्ट करते हैं अपना एनालिसिस वाला पार्ट। एक्सप्लेनेशन 1 क्या बोल रहा है यहाँ पे, for the purpose of computing aggregate turnover. अभी हमने क्या देखा, एग्रीगेट टर्नओवर किसका, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का, किसके लिए, एलिजिबिलिटी के लिए, एलिजिबिलिटी के लिए कि इन करंट फाइनेंशियल ईयर अगर aggregate turnover in previous financial year 1.5 crore या वन पचास लाख से कम है तो eligibility in current financial year है, इसका eligibility in current financial year है। अब हम किसकी बात करें, एक तो पॉइंट ये हुआ आप एलिजिबल है, आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया, फिर आपको टैक्स पे करना हो कितना, एक परसेंट, एक परसेंट, पाँच परसेंट या छः परसेंट। तो ये एक परसेंट, पाँच परसेंट या छः परसेंट आपको किस चीज़ का पे करना है यहाँ पे। तो for the purpose of computing aggregate turnover of a person for determining his liability, determining his eligibility to pay tax under subsection, the aggregate turnover shall include the value supplies made by such person from first day of April of a financial year up to the date when he becomes liable for registration under this act, but shall not include the value of exempt supply of service providing by way of extending deposit, loan, advance insofar as consideration is represented by way of discount.
यानी कि ये बोल रहा है कि जो एग्रीगेट टर्नओवर है प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर का, इस पर हमने जो भी देखा outward supply, outward taxable supply, export, nil rated supply, exempt, non taxable, फिर हमने क्या इसमें क्या क्या एक्सक्लूड, जैसे सेस, जीएसटी वगैरह था, और आरसीएम वाला था, और फिर ये क्या था अपना एक्सटेंडेड डिपॉजिट वाला, राइट। तो इस बारे में ये बात कर रहा है एग्रीगेट टर्नओवर के बारे में। फिर बात करते हैं एक्सप्लेनेशन टू के बारे में। For the purpose of determining tax payable by person under this subsection turnover in state. अब किसके बारे में बात कर रहा है ये? ये किसका था? टर्नओवर इन स्टेट और यूटी। क्या टर्नओवर इन स्टेट और यूटी। एक्सप्लेनेशन टू किसके बारे में बात कर रहा है? वन था, एक्सप्लेनेशन टू। एक्सप्लेनेशन वन में जो पॉइंट लिखा हुआ है कि include value supplies made by person from first day April of a financial up to the date when he become liable for registration under this act. इसका मतलब कुछ नहीं है, अभी आपको क्लियर हो जाएगा। फिलहाल इतना समझिए कि एग्रीगेट टर्नओवर में प्रीवियस फाइनेंशियल में देखते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी कि वो करंट ईयर में एलिजिबल होगा कि नहीं होगा। अगर एलिजिबल है तो फिर उसको क्या पे करना है? टैक्स। किसका? टर्नओवर इन स्टेट और UT। For the purpose determine the tax payable by person under this section, the expression turnover in state, turnover in UT shall not include the value of following supplies. क्या include नहीं होगा? Supplies from first day of April of financial up to date when such person become liable for registration or exempt supply of service provided by way extended deposit loan advance insofar as consideration represented by way of interest or discount. मान लीजिए ये था उनका ईयर ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर में ये कंडीशन यहाँ पे फॉलो था, वो एलिजिबल था। अब ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव में क्या उसने ले लिया रजिस्ट्रेशन? ले लिया, रजिस्ट्रेशन ले लिया। क्या रजिस्ट्रेशन उसने ले लिया? इसमें दो केस बनाइए आप लोग, इसमें आप लोग दो केस बनाइए। अब देखिए, एक तो क्या होता है, लिमिट अपनी कितनी है, ten lakh rupees, twenty lakh rupees और फोर्टी लाख रुपीज़। तो ये, ये इतना समझिए कि कुछ स्पेशल स्टेट्स में कितनी लिमिट है, टेन लाख रुपीज़। मान लीजिए हमने इसको नाम दिया ए। फिर और उन स्टेट के अलावा अगर आप गुड्स या सर्विस कर रहे हो साथ में, तो इसको हमने नाम दिया बी, वहाँ पे कितनी लिमिट है, बीस लाख। और आप क्या कर रहे हो, गुड्स ही कर रहे हो इन स्टेट के अलावा, तो कितनी लिमिट है, चालीस लाख। तो इसको हमने नाम दिया सी। तो अब मान लीजिए किसी में भी हो, अब मान लीजिए इसमें हो या इसमें हो या इसमें हो, किसी में भी आप इसको चेक कर सकते हो। मान लीजिए हम इसको चेक करते हैं इस वाले पॉइंट में, किसमें, इस वक्त ये आपकी लिमिट कितनी एप्लीकेबल है, आप जहाँ पर हो वहाँ पे आपके जो काम कर रहे हो, क्या, या हम एग्जांपल ले लेते हैं गुड्स वाले का। जैसे मान लीजिए आप ट्रेडर हो, क्या मान लीजिए आप कौन हो, ट्रेडर हो, आप किसके ट्रेडर हो, गुड्स के। आपके ऊपर कितनी लिमिट एप्लीकेबल है, फोर्टी लाख रुपीज़। अब आप फोर्टी लाख तक आप रजिस्ट्रेशन ना लो चल जाएगा, लेकिन जैसे फोर्टी लाख को आप क्या करोगे, क्रॉस करोगे, जैसे क्रॉस करोगे you become liable for registration. अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कराओगे तो आपके ऊपर लगेगा पेनल्टी। लेकिन आपका उनतालीस लाख नब्बे हज़ार रुपये तक सेल है तो आप not liable for registration, not liable for registration. यहाँ पे आप क्या ले सकते हो, वॉलंटरी। अभी आपका लिमिट क्रॉस नहीं हुआ है फोर्टी लाख का, लेकिन अगर आप चाहो तो वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले सकते हो। क्या वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन आप ले सकते हो। तो जैसे मान लीजिए आपका फोर्टी लाख का टर्नओवर क्रॉस हुआ, now you become liable for registration. या तो आप रेगुलर में जाए या तो आप किसमें जाए, कॉम्पोजिशन स्कीम में जाए, कॉम्पोजिशन डीलर बन जाए। अब तो मैंने क्या बताया, एक केस ऐसा हो सकता है जहाँ पे आप वॉलंटरी लें, क्या वॉलंटरी, और एक कहाँ पे कहा था आपकी लिमिट क्रॉस हो जाए तब आप रजिस्ट्रेशन लें। क्या वॉलंटरी, आप एक रुपये से लेके चालीस लाख रुपए तक आप कभी भी वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले सकते हो। और यहाँ पे क्या है, जब आपकी लिमिट चालीस लाख क्रॉस हो जाए तब आप रजिस्ट्रेशन ले। और आप किसमें लेंगे, मान लीजिए आप लेंगे कॉम्पोजिशन स्कीम में। तो अगर आप एक रुपये से या चालीस लाख कहीं पे भी आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया, क्या मान लीजिए आप महीना कहाँ से होता है, अप्रैल से मार्च तक, कौन सा ईयर है अपना, twenty four twenty five current financial year. तो मान लीजिए आपने शुरू से रजिस्ट्रेशन ले लिया, क्या शुरू से ही, तो आपको जो आपने चालीस लाख तक सेल किया, जैसे आपके पास एक परसेंट था, क्या एक परसेंट टैक्स लगता है आपको, तो आपको चालीस लाख पे, क्या चालीस लाख पे एक परसेंट आपको टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप लिमिट क्रॉस होने के बाद लेते हो, कि मान लीजिए आपने लिमिट क्रॉस किया चालीस लाख तक आपको कुछ नहीं देना, फिर चालीस लाख से अगले आपने कितने किया, पाँच लाख का सेल किया, तो पाँच लाख पे एक परसेंट आप टैक्स पे करेंगे। यहाँ पे चालीस लाख पे भी करो और जो पाँच लाख का किया उस पर भी पे करो। तो ये आपके ऊपर चॉइस है कि आप, आप ऐसा बोलेंगे कोई यहाँ पर रजिस्ट्रेशन क्यों लेगा। मैंने पहले बता रखा है कई बार कंपनियाँ ऐसा कंडीशन डालती हैं कि हम आपको प्रोडक्ट जब ही देंगे, जैसे ये आप हो ट्रेडर, मान लीजिए कोई गुड्स है, कंपनी बोला आपको हम गुड्स तभी देंगे जब आप जीएसटी में रजिस्टर्ड होगे, चाहे रेगुलर चाहे कॉम्पोजिशन डीलर, नहीं तो आपको हम नहीं देंगे। फिर आप क्या करोगे, आप किसी डीलर से परचेज करोगे तो आपको महंगा देगा। तो फिर क्या होता है, आपको शुरू में ही आपको रजिस्ट्रेशन लेना होता है।
अगर आप शुरू में ही रजिस्ट्रेशन ले लोगे तो इस पूरे चालीस लाख तक भी आपको देना पड़ेगा, उसके बाद वाले पर भी एक परसेंट देना होगा। या मान लीजिए आपने एक रुपये से दस लाख तक नहीं लिया, दस लाख के बाद लिया, तो दस लाख के ऊपर जितना भी सेल होगा आपका, चाहे बीस, तीस, चालीस, पचास, पैंतालीस, तो पैंतालीस तक लाख तक सेल हुआ तो कितने पर देना होगा, पैंतीस लाख पे टैक्स देना होगा। पैंतीस लाख पे एक परसेंट आपको टैक्स देना होगा। अगर आपने वॉलंटरी ले लिया लिमिट क्रॉस होने से पहले, लेकिन नॉर्मली क्या होता है, लोग जब लिमिट क्रॉस होता है तभी लेते हैं, और जो चालीस लाख के बाद जो सेल होता है उसी पर टैक्स देते हैं। फिर अगले साल क्या होगा, अगले साल तो आप जैसे ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पे तो आप पहले से रजिस्टर्ड हो गए, क्योंकि आप रजिस्टर्ड हो गए ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव में, तो ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स में भी आप रजिस्टर्ड ही हो गए, तो यहाँ पे भी आपको शुरू से एक रुपये का सेल किया या एक लाख का सेल किया, पहले एक लाख पे ही आपको एक परसेंट देते हुए चलना पड़ेगा, क्योंकि एक बार रजिस्टर्ड हो गए, चाहे लिमिट क्रॉस होने के बाद या वॉलंटरी, या फिर अगले साल आप गए तो आपको एक लाख पे ही टैक्स देना होगा। जैसे यहाँ पे था, जैसे आप रजिस्टर्ड हो गए, चाहे आपका लिमिट क्रॉस हुआ था या नहीं हुआ था, आपको टैक्स देना ही होगा। वॉलंटरी हो गए तो भी लिमिट क्रॉस हुआ नहीं हुआ, ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपको चालीस लाख तक छूट देंगे फिर अगले पाँच लाख पे एक परसेंट, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। जैसे रजिस्टर्ड हो गए, जहाँ से रजिस्टर्ड हुए वहीं से आपका मीटर चालू हो जाएगा टैक्स पे करने का। और सेम इसमें भी हम क्या काउंट नहीं करेंगे, इसमें आप लिख लीजिए हम क्या काउंट नहीं करेंगे, यही अपना पॉइंट जो लोन वाला, एक्सटेंडिंग लोन वाला, जैसे मान एक्सटेंडिंग लोन वाला भी हम टर्नओवर इन स्टेट में काउंट नहीं करेंगे। क्या टर्नओवर स्टेट में काउंट नहीं करेंगे, ना ही यहाँ पे करेंगे एलिजिबिलिटी वाले में, ना ही यहाँ पे, राइट, यहाँ पर भी काउंट नहीं करेंगे। यानी कि आपकी सेल कितनी थी, कितनी, चालीस लाख पे पैंतालीस लाख टोटल थी, और मान लीजिए आप पे एक लाख का इंटरेस्ट है तो उस एक लाख पे आपको एक परसेंट नहीं देना है, क्योंकि वो एक्सटेंडिंग लोन वाला यहाँ पे काउंट नहीं करेंगे टैक्स पे करने के लिए। तो ये पॉइंट ऐसा है, प्रैक्टिकल में ऐसा होता है। आपने रजिस्ट्रेशन क्रॉस होने के बाद लिया तो ठीक है, आप अपन नेक्स्ट फाइव पर पे करो। अगर आपने पहले ले लिया तो आपने जहाँ से लिया, चाहे एक से, चाहे दस से, चाहे पंद्रह से, जहाँ से लिया वहाँ से आपको टैक्स पे करना होगा एक परसेंट उस सेल के बाद। तो इसको भी नोट कीजिए। फिर चलते हैं एनालिसिस वाले पार्ट पर।
अभी हम लोगों ने अपना एक्सप्लेनेशन टू तक कवर कर लिया। अब हम आ चुके हैं अपने एनालिसिस वाले पार्ट पर, इसको पढ़ते हैं और जो हमने पढ़ा सब कुछ आपको यहाँ पे सेम ही मिलेगा। Overview of the scheme. The composition levy is an alternative method of levy of tax design for small tax payer whose turnover is up to a prescribe limit. और प्रेस्क्राइब लिमिट क्या है? 1.5 सीआर तक है प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में, और सर्विस प्रोवाइडर केस में 50 lakh rupees, then you are eligible for composition scheme in current financial year. Simplicity and to reduce compliance cost for small tax payer. तो यहाँ पे क्या होता है, आपको बहुत, अ, डिटेल में बुक्स मेंटेन नहीं करना होता, कितना आपने परचेज के कितना इनपुट आपको लेना है, फिर कितना सेल के कितना इनपुट टैक्स यूज़ करके कितना आउटपुट टैक्स आपको देना है, ये सब नहीं मेंटेन करना होता। कंप्लायंस कॉस्ट भी इसमें कम ही रहती है अपनी। The scheme was design to benefit small trader, manufacture, restaurant, service provider. पहले किसके लिए बनाया गया था? स्मॉल ट्रेडर, मैन्युफैक्चर और रेस्टोरेंट सर्विस प्रोवाइडर के, लेकिन बाद में इसको सर्विस प्रोवाइडर के लिए सेक्शन टेन टू ए ला के इसको ले आए थे।
Only for restaurant not supplying alcohol liquor for human consumption. ये उस रेस्टोरेंट सर्विस के लिए है जो क्या नॉट सप्लाई करता हो alcohol liquor for human consumption, क्योंकि मैंने आपको बता रखा है कि अगर वो नॉन टैक्सेबल सप्लाईज करते हैं तो एलिजिबल नहीं होंगे। अगर रेस्टोरेंट अल्कोहलिक लिकर सप्लाई करेगा तो वो कंपोजिशन स्कीम से बाहर हो जाएगा। Supplier availing composition scheme permitted to supply other service also through only a small specified value. The scheme is contained in subsection 10(1, 10(2 composition scheme for goods. Under the scheme, under this scheme, supplier of goods have the option to pay tax at concession rate 1% of the turnover. Restaurant service provider not supplying alcohol for human consumption have the option to pay tax 5% of the turnover. Small taxpayer with an aggregate turnover preceding financial year 1.5 crore, अगर एक करोड़ पचास लाख तक है प्रीसीडिंग फाइव, तो आप क्या हो जाओगे, eligible to pay tax in composition scheme. और person engage exclusively in supply of service other than restaurant service is not eligible for the composition scheme stipulated under section 10(1 और 10(2। अगर सर्विस प्रोवाइडर हो तो आप किस में जाओगे, टेन टू ए में। किस में जाओगे, टेन टू ए में। वहाँ पे कितना परसेंट है, 6%। Person engage in supply service other than restaurant service, क्योंकि रेस्टोरेंट सर्विस स्पेशली 10(1 में कवर किया गया है। और टेन टू ए में कौन से हैं, service other than restaurant service, वहाँ पे लिमिट कितनी है, 50 लाख रुपीज़ और टैक्स कितना है, 6%। A mixed supplier who is primarily engaged in supplying service other restaurant service along with marginal supply of goods could also avail the benefit of this scheme. तो देखिए, अगर आप सर्विस प्रोवाइडर हैं और आप साथ में क्या गुड्स भी दे रहे हैं, क्या गुड्स भी दे रहे हैं, तो भी आप इस स्कीम को अवेल कर सकते हैं, लेकिन आपको टोटल गुड्स और सर्विस दोनों पर आपको कितना 6% टैक्स देना होगा आपको। The provision of this scheme are contain in sub section two A of section 10। The composite scheme section two, uh, 10 subsection 2A is for small service provider like saloon, stylist, tailors, etc. This scheme provides an option to such supplier to pay tax at the 6% of turnover in current financial year up to an aggregate turnover of 50 lakh rupees. अभी टर्नओवर इन स्टेट और यूटी ये कैसे निकालते हैं इसके बारे में भी हम बात करेंगे। अभी तक हमने एग्रीगेट टर्नओवर कैसे कैलकुलेट करते हैं फॉर एलिजिबल वो हमने कर लिया है, और जो 1%, 5%, 6% टर्नओवर इन स्टेट और यूटी, और उस टर्नओवर इन स्टेट यूटी में क्या आएगा उसको अभी हम में पढ़ना बाकी है। Suppliers opting for composition levy need not worried about classification of their goods और सर्विस और both. The rate of GST applicable Their goods and service. जैसे बताया कि चाहे गुड्स वाले हो और आप सर्विस भी दे रहे हो तो आपको एक परसेंट लगेगा, और आप सर्विस वाले हो, आप गुड्स भी दे रहे हो तो भी आपको कितना लगेगा, सिक्स परसेंट। आप कहोगे जो गुड्स वाला है सर्विस दे सकता है तो उसका लिमिट है ten percent of turnover in state और यूटी और five per lakh whichever is higher. और सर्विस वाले में क्या है, सिक्स परसेंट। तो कंडीशन अगर टेलर हो तो यानी कि आप सर्विस दे रहे हो तो आप टेन टू ए में आओगे। और आप कोई ऐसे पर्सन हो जैसे आप साइकिल ट्रेडर हो, साइकिल के ट्रेड ट्रेडर हो, आप पंचर वगैरह फिर सर्विस भी करते हो तो आप ट्रेडर में जाओगे, क्योंकि आपका मेन क्या है, ट्रेडिंग। सर्विस क्या है उसके एंसिलरी, तो लिमिट में आप सर्विस सप्लाई कर सकते हो। लेकिन जो टेलर है वो क्या दे रहा है, ज़्यादातर उसका क्या है, सप्लाई ऑफ सर्विस का है। और गुड्स उसने बेच दिया तो बेच दिया, तो उस पर सिक्स परसेंट टेलर के ऊपर, चाहे सर्विस दे चाहे गुड्स दे। लेकिन ट्रेडर जो साइकिल वाला उसके वन परसेंट ही रहेगा। लेकिन अगर उसने टेलर ने अगर किस में चला गया, वो चला जाएगा अपना उसमें ट्रेडर वाले में। टेलर कौन है, सर्विस प्रोवाइडर, तो उसको फाइन लग सकता है, क्योंकि आपका काम सर्विस का है तो आपको सिक्स परसेंट वाले यानी कि टेन टू ए में होना चाहिए था, तो आपके ऊपर फाइन लग सकता है। इसलिए आप सर्विस प्रोवाइडर हो तो टेन टू ए लो, अगर मैन्युफैक्चर ट्रेडर हो तो आप टेन वन लो। प्रूफ करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर आएगी, आप प्रूफ नहीं कर पाओगे और आपने टेन वन की जगह टेन टू ए में या टेन टू ए की जगह टेन वन में ले लिया तो दिक्कत हो सकता है आपके लिए। टेन टू ए की जगह टेन वन में लिया तब तो दिक्कत होगा ही होगा, क्योंकि आपने सिक्स परसेंट के बजाय वन परसेंट पे किया। They are not required to raise any tax invoice. आप टैक्स इनवॉइस इशू ना करके क्या इशू करोगे, बिल ऑफ सप्लाई, और no tax be charge from the recipient से टैक्स चार्ज नहीं कर सकते। Simple annual return, quarterly payment of tax. आपको एनुअल एक रिटर्न फाइल करना होता है। जो रेगुलर वाले होते हैं उनको हर महीने दो रिटर्न, यानी कि चौबीस रिटर्न और एक एनुअल रिटर्न, पच्चीस रिटर्न फाइल करनी होती है। लेकिन कॉम्पोजिशन वालों को खाली एक ही return, annual return G S T R four file करना होता है एनुअली, और क्वार्टरली क्या करना होता है, payment of tax in form G S T C M P zero eight quarterly, यानी कि चार बार आप G S T C M P zero eight file करोगे और एक बार आप G S T R four file करोगे। Eligible person opting to pay tax under composition scheme shall instead of paying tax on every invoice at the specified rate pay tax at the prescribed percentage of his turnover every quarter through prescribed form GST CMP zero eight. आइए मैं आपको एक बार ये दिखा देता हूँ कि कैसा होता है पोर्टल। देखिए ये एक प्रोप्राइटर है, प्रोप्राइटरशिप, और ये पर्सन किसमें रजिस्टर्ड है, कॉम्पोजिशन स्कीम में। अगर रेगुलर में होते यहाँ पे लिखा होता है रेगुलर। ये कौन सी स्कीम में रजिस्टर्ड है, कॉम्पोजिशन स्कीम में। देखो क्या फाइल करना होता है, C M P zero eight. तो ये देखते हैं इनका C M P zero eight services return return dashboard, January to March. अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है इनका, यहाँ पे इनका क्या ऑप्शन आ रहा है, statement for payment of self assessed tax GST C M P zero eight. क्या GST C M P zero eight. लोग इसको रिटर्न बोलते हैं, एक्चुअल में क्या होता है, स्टेटमेंट होता है। क्या होता है, statement for payment of self assessed tax GST C M P zero eight. और साल जब ख़त्म होता है तो एक एनुअल रिटर्न फाइल करते हैं G S T R four. ये कौन सा G S T R four A. ये जो भी परचेस करेंगे रजिस्टर्ड पर्सन से तो वो भी तो अपनी रिटर्न फाइल करेंगे। जब वो अपनी रिटर्न फाइल करेंगे तो इनके यहाँ पे इस वाले बॉक्स में शो करेगा। इस पर हम क्लिक करेंगे तो जो भी इनकी परचेज होगी रजिस्टर्ड पर्सन से वो यहाँ पे शो करेगी। और ये जो भी सेल करेंगे तीन महीने में वो यहाँ पे वो अपनी रिटर्न जो भी अपनी स्टेटमेंट है अपनी सेल बताएंगे और जितना परसेंट है एक पाँच छः जो भी परसेंट एप्लीकेबल है उस रेट से पेमेंट करके इस स्टेटमेंट को ओटीपी डालकर फाइल कर देंगे। और फिर साल के टोटल में इन चारों क्वार्टर का जितना भी सेल होगा वो बताएंगे। और मानिए कुछ कम ज़्यादा करना हुआ इनको तो ये वहाँ पे फाइनल कम या ज़्यादा करके, और कुछ नहीं करना तो सेम इतना टैक्स वैल्यू बता के कितना टैक्स बनता था उतना उन्होंने पे कर दिया बता के लास्ट में एनुअल रिटर्न फाइल कर देंगे। और एनुअल रिटर्न कहाँ से फाइल करते हैं, आप यहाँ पे नीचे आएंगे, ये आएगा सर्विसेज में, रिटर्न में, सर्विसेज में, रिटर्न में। जब अपनी G S T R four final यानी कि एनुअल रिटर्न फाइल करेंगे तो वो अपने सर्विसेज में रिटर्न में जाके फाइल करेंगे। अभी उसका ऑप्शन नहीं आ रहा क्योंकि वो कब फाइल करेंगे, मार्च एंडिंग के बाद।
ऐसा होता है अपना portal. At the end of quarter he would pay tax without availing the benefit of input tax credit. Return is to be filed annually by composition apply. Registration and GST law is compulsory for opting for composition scheme. The provision related to composition levy are contained in section 10 and of central goods service the and chapter second composition levy of central goods and service tax rules 2017. The said rules have been incorporated in the discussed in following paras at the relevant places. Composite scheme under section 10, composite scheme provided under section 10.1, 10.2, composite scheme for goods. और ये टेन टू किसके लिए है? Composite scheme for services. Service provider यहाँ पे कौन है? मैन्युफैक्चर, ट्रेडर, रेस्टोरेंट, सर्विस वाले। Scheme have been discussed detail subsequent paras. Turnover limit for opting for composition levy ये हम लोग पढ़ चुके हैं। प्रोवाइड जो फिफ्टी लाख उसको बढ़ा के कितना कर देता है? One point five C R, one fifty lakh से one point five C R तक। इस government turnover limit composition levy for goods has been increase from fifty lakh to इतना, ठीक है, ये तो हम पढ़ चुके हैं। और देखिए एक तो है जो सर्विस प्रोवाइडर है, तो उनके लिए कितना है? फिफ्टी लाख है पूरे इंडिया में, किसी भी स्टेट में आप कितना है? फिफ्टी लाख रुपीज़। लेकिन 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 अगर आप मैन्युफैक्चर हो, ट्रेडर, रेस्टोरेंट, सर्विस प्रोवाइडर हो तो कितना लिमिट है? वन पॉइंट फाइव सी आर। कितना है? वन पॉइंट फाइव सी आर। लेकिन अगर आप कहाँ पर हो, in respect of eight of the special category states, किसमें? एट स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स, वो कौन से स्टेट हैं? ये वाले। अगर आप इन आठों स्टेट में हो और कॉम्पोजिशन स्कीम लेते हो तो आपके ऊपर लिमिट कितनी हो जाएगी? सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़। कितनी हो जाएगी? सेवेंटी फाइव। जो one point five C R check करते थे वो इस केस में क्या चेक करेंगे? सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़। कौन से कौन सी स्टेट है? Arunachal Pradesh, Uttarakhand, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Tripura. In case of special category state of Assam, Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir the turnover limit will be one point five C R only. यानी कि आप कोई भी स्टेट हो, क्या कोई भी स्टेट हो, वन पॉइंट फाइव सी आर, लेकिन अगर ये आठ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं तो कितना हो जाएगा लिमिट आपके ऊपर? सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़। कितना हो जाएगा? सेवेंटी फाइव। जो one point five C R check करते हो सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ हो जाएगा। लेकिन अगर सर्विस प्रोवाइडर तो भी इसमें भी पचास लाख और अदर वाले में भी पचास लाख। और टेन टू ए टेन टू ए में कितना है? फिफ्टी लाख रुपीज़। तो टेन टू ए में यहाँ पे भी फिफ्टी लाख, अदर में भी फिफ्टी लाख रुपीज़। और टेन वन या टेन टू में जो restaurant service restaurant trader manufacturer, यहाँ पे सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़। इनके अलावा अलग स्टेट हो तो कितना हो जाएगा? One point five C R. कितना हो जाएगा? One point five C R. और स्पेशल कैटेगरी स्टेट में ये ही आएंगे आठ स्टेट, ये आपको याद करना होगा। आइए इसको भी एक बार नोट कर लेते हैं।
कौन सा special category state, special category states. यहाँ पे लिमिट कितनी है प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में, एग्रीगेट टर्नओवर लिमिट कितना चेक करना है, सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़। अगर up to seventy five lakh rupees तक है तो आप मैन्युफैक्चर, ट्रेडर और रेस्टोरेंट सर्विस प्रोवाइडर आप सेक्शन टेन ऑप्ट कर सकते हो, क्योंकि ये पहाड़ी इलाके भी है इसमें, तो यहाँ पे one point five C R turnover बहुत ज़्यादा हो जाते करने के लिए, वन पॉइंट सी आर कर देते तो सकता कि सारे पूरा स्टेट ही इसमें कवर हो जाता। तो यहाँ पे लिमिट क्या कर दिया, सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़। जैसे मान लीजिए कोई कंट्री है, एक है पाकिस्तान कंट्री, यहाँ पे लोगों के लिए एक लाख रुपए कमाना बहुत बड़ी बात है, लेकिन अमेरिका में लोगों के लिए दस लाख रुपए कमाना बहुत ही ईजी है। तो, तो यहाँ पे कितना है one point five C R, तो यहाँ पे कितना कर दिया सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ ही कर दिया, क्योंकि यहाँ पे भी दस लाख कर देते तो, तो सारे लोग यहाँ पे कवर हो जाते। तो ऐसा ना करके कितना किया सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ किया। तो कौन कौन सी कंट्री है, वो कौन कौन सी स्टेट है यहाँ पे अपना, यहाँ पे एक तो पहला अरुणाचल प्रदेश, फिर अपना कौन सा है मणिपुर, फिर अपना कौन सा यहाँ पे मेघालय, फिर यहाँ पे अपना कौन सा है उत्तराखंड, फिर यहाँ पे कौन सा अपना मिजोरम, फिर यहाँ पे कौन सा है अपना सिक्किम, फिर यहाँ पे कौन सा अपना त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, सिक्किम, त्रिपुरा, नागालैंड। या तो इसको ऐसे याद कर सकते हो इसको, ये हो गया आपका मणिपुर, ये हो गया आपका मिजोरम, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, एक दो तीन चार। फिर कौन सा बच्चा आपका? अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मेघालय, सिक्किम, उत्तराखंड। तो ये आपकी मेमोरी टेक्निक वन, क्या मेमोरी टेक्निक वन। एक और है मेमोरी टेक्निक सेकंड, क्या MMT Nagaland, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Sikkim, Uttarakhand. MMT Nagaland, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Sikkim, Uttarakhand. यहाँ पे, यहाँ पे कौन है ये? ये है अरुण। इसके पास है बहुत सारे पैसे, की फ्रेंड है मेघा। लोग कहाँ गए घूमने? उत्तराखंड। यहाँ पे लोगों ने क्या किया? मजे मिजोरम। और यहाँ पे क्या है, किसमें क्या? बर्फ में, बर्फ में, यानी कि स्कीइंग। उत्तराखंड में मजे की स्कीइंग। यहाँ पे क्या है? बर्फ। स्कीइंग में यहाँ पे होता है पैरों में वो होता है इनका एक ऐसा बर्फ में चलने वाला वो प्लेट टाइप। और एक हाथ में से क्या था? तिरंगा झंडा। क्या हुआ ये? तिरंगा। तिरंगा से क्या करोगे? त्रिपुरा। और एक हाथ में क्या था इसके? वो स्टिक भी होते हैं ना इनके हाथ में स्टिक, स्टिक। तो स्टिक किसकी थी? नाग कंपनी की। नाग कंपनी की क्या थी? स्टिक। यहाँ पे कौन कौन से आ गए अपने? एक ही आ गया अरुणाचल प्रदेश, अरुण। सेकंड आपका मनी से मणिपुर, यहाँ से मेघालय, तीन अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय। फिर क्या है? उत्तराखंड, मिजोरम। यहाँ पे क्या है? उत्तराखंड, मिजोरम। यहाँ बर्फ़ थी, बर्फ़ में क्या क्या स्की। ये सिक्स से आगे सिक्किम, सेवन एट त्रिपुरा। ये इसके हाथ में एक फ्लैग था त्रिपुरा, ये आ गया अपना सेवन। और एक हाथ में स्टिक थी, स्टिक कौन सी? नाग कंपनी की होगा, नागालैंड, यानी कि आठ। तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो, उसको भी नोट कर लीजिए यहाँ से। ये आठ स्पेशल कैटेगरी स्टेट हमने पढ़ लिया। बाकी सभी क्या होगा? Limit one point five C R. Turnover state UT other than special category state, यानी कि इन आठ के अलावा कोई भी स्टेट यूटी वहाँ पे कितना होगा? One point five C R का हम लिमिट ही चेक करेंगे, और वो करता है तो एलिजिबल हो जाएगा, अदरवाइज को हम बाहर कर देंगे, आप करंट ईयर में एलिजिबल नहीं होगे। On all India basis for a person having same permanent account number. मान लीजिए मैं दिल्ली में ही खाली सेल कर रहा हूँ, तो मेरा पिछले साल में था दस लाख, बीस लाख, अस्सी लाख, एक करोड़, एक करोड़ चालीस लाख, तो ठीक है आप आ सकते हो।
कंपोजिशन स्कीम में। मान लीजिए मैं यूपी, पंजाब, दिल्ली, हरियाणा से चार स्टेट में कर रहा हूँ, तो चारों में चारों का टोटल निकालेंगे एग्रीगेट टर्नओवर कैलकुलेट करने के लिए। चारों बिजनेस मेरे, अगर वो किसी और का होता तो उसके मैं कैलकुलेट, अगर वो मेरा ही बिजनेस है, मान लीजिए मैं यहाँ भी पेन सेल कर रहा हूँ, दिल्ली में भी, हरियाणा में, पंजाब में, उत्तर प्रदेश, ऐसे पाँच छः स्टेट, आठ स्टेट, दस स्टेट, किसी भी स्टेट में, तो कितना लिमिट होगा, सारों का टर्नओवर मिलाएंगे, non taxable supply, export, ex interest, सारा कुछ एक जो एग्रीगेट टर्नओवर में आता है सारे स्टेट का एक पर्सन का, क्योंकि सारा मेरे पैन नंबर पे बिजनेस हो रहा होगा, क्योंकि पैन नंबर एक ही होता है, वो किसी भी स्टेट में चले जाओ एक ही पैन होगा आपका, सबका टर्नओवर। स्पेशल कैटेगरी स्टेट में हो तो पचहत्तर लाख देखेंगे, सबका मिला के पचहत्तर लाख, ठीक। मान लीजिए एक इस स्टेट में है, बाकी सब अदर स्टेट में, तो भी सेवेंटी फाइव लाख की कंडीशन लगेगी। सारे अलग वाले में तो डेढ़ करोड़, सारे इस वाले में तो पचहत्तर लाख, एक इसमें बाकी इसमें तो भी पचहत्तर लाख ही लगेगा क्या, तो भी पचहत्तर लाख हम चेक करेंगे। ये देखिए ये रहे अपने सेवेंटी फाइव लाख रुपये इन स्टेट में, और अलग में ये ऑल अदर स्टेट ड्यूटी में डेढ़ करोड़। देखिए मान लीजिए एक मैं नागालैंड में भी सप्लाई कर रहा हूँ पेन का, और मैं यहाँ पे भी कर रहा हूँ, तो सबका मिला के कितना चेक करेंगे, सेवेंटी फाइव, अभी वो आगे आएगा। फिर क्या जाता है अपना यहाँ से एग्जाम्पल स्टार्ट हो जाता है यहाँ से, example number two, page number three point four nine से। तो आपको यहाँ से स्टार्ट करना है अपने जो भी इसको आप रिवाइज कर लेना, और फिर हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं इसको, और फिर धीरे धीरे चैप्टर ख़त्म फिनिश कर देंगे इसको हम। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं करके, और जो भी कुछ हमारा पेंडिंग में रह गया था एग्जाम्पल से आपको और थोड़ी क्लैरिफिकेशंस आ जाएगी। फिर लेटेस्ट रिकैपिटुलेट क्या होता है, ये एक समरी टाइप है, अगर कोई बच्चा समरी ना बना रहा हो या नोटिंग ना करो तो यहाँ से इसको भी रेफ़र कर सकता है। जैसे यहाँ पे देना, यहाँ पे सेवेंटी फाइव और रिमेनिंग के लिए one point five C R, service वालों के लिए पचास लाख। तो ये आप एक तरह से ये समरी है, तो इसको भी आप पढ़ सकते हैं इसको। फिर टेस्ट your knowledge आ जाता है यहाँ से, ये सब क्वेश्चन आंसर्स हैं, क्वेश्चन से फिर नीचे यहाँ पे इसके आंसर्स हैं। अगर आप पढ़ेंगे, आपने लेक्चर देखा तो आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। फिर यहाँ पे नीचे क्रॉसवर्ड पजल है एक, इसको स्कैन करेंगे तो आपका ये आंसर आ जाएगा। फिर ये हमने यहाँ पे अमेंडमेंट वाला पार्ट अभी पढ़ ही लिया, जो टेन टू डी और टेन टू ए सी वाला यहाँ पे लास्ट में। तो ये कहाँ तक है अपना पेज नंबर, ये स्टार्ट है अपना क्वेश्चन आंसर पेज नंबर थ्री पॉइंट सेवन फोर से। फिर ये समरी गिवन है यहाँ पे, इसको आप पढ़ सकते हैं। शॉर्ट समरी है, ये कहाँ तक है? थ्री पॉइंट सिक्स नाइन, यानी कि आपको थ्री पॉइंट सिक्स नाइन के ऊपर से पढ़ना है और बीच में हमने थोड़ा बहुत पढ़ भी रखा है। और हमको कहाँ तक आपको क्वेश्चन आंसर्स जो है सेकंड से स्टार्ट करना है यहाँ से, page number three point four nine, five nine six nine को ट्वेंटी पेजेस पढ़ने और हमारे चैप्टर फिनिश हो जाएगा।
आज ये अपने बुक के page number three point four nine, illustration number second. A shoes dealer Prithviraj has office in Maharashtra and Goa. He makes intra state supply of goods from both these offices. कौन है? एक डीलर है यहाँ पे, पृथ्वीराज। कौन है? डीलर है। कहाँ कहाँ पे का ऑफिस? एक महाराष्ट्र एक गोवा में। In order to determine whether Prithviraj is eligible to avail benefit of composite scheme of goods, turnover of both the office would be taken into account, and if the same doesn't exceed 1.5 crore in preceding financial, Prithviraj can opt to avail the composition levy scheme subject to fulfillment of other prescribed conditions for goods for both the offices in current financial year. क्या बोला यहाँ पे? इनका महाराष्ट्र का प्लस गोवा का total turnover less than equal to 1.5 CR होना चाहिए इन प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर, तो वो एलिजिबल होंगे करंट ईयर में कॉम्पोजिशन स्कीम के लिए। The option of a registered person to avail composition scheme for goods shall lapse with effect from the day on which his aggregate turnover during a financial exceeds the threshold limit of 1.5 crore or 75 lakh in eight specified special category states. क्या बोलता है जो ऑप्शन है इनके पास कॉम्पोजिशन स्कीम का, वो lapse with effect from the day on which his aggregate turnover during a financial exceeds. मान लीजिए इनका उन्होंने कॉम्पोजिशन स्कीम में रजिस्ट्रेशन दिया और 15 जुलाई को इनका क्या हुआ टर्नओवर, क्योंकि पिछले साल में एलिजिबल थे, टर्नओवर कम था, इस साल उन्होंने लिया और इस साल 15 जुलाई को टर्नओवर इनका क्या हो गया, एक्सीड हो गया। मान लीजिए उन्होंने बिल नंबर बनाया वन वन एट वन क्या बना है? बिल ऑफ सप्लाई। क्या बना है? Bill of supply one one eight one. और इन्होंने कितने का बनाया? मान लीजिए इन्होंने बनाया आठ हज़ार रुपये का बिल ऑफ सप्लाई। जैसे इन्होंने ये बनाया, इनका टर्नओवर one point five C R को क्रॉस हो गया। क्या क्रॉस हो गया? अब जैसे टर्नओवर क्रॉस हुआ, आप किसमें रजिस्ट्रेशन लेंगे? ये रेगुलर स्कीम में, क्योंकि इन्होंने जो टर्नओवर का जो लिमिट था मैक्सिमम उसको इन्होंने क्रॉस कर दिया। अभी किसमें लेंगे? रेगुलर स्कीम में रजिस्ट्रेशन लेंगे या इसको कन्वर्ट करवाएँगे और क्या बनाएँगे? टैक्स इनवॉइस इशू करेंगे one one eight two, tax invoice issue करेंगे। बिल ऑफ सप्लाई नहीं, अब टैक्स इनवॉइस बनेगा इस नंबर से और ये टैक्स चार्ज करेंगे, टैक्स चार्ज करेंगे अपने कस्टमर से, टैक्स चार्ज करेंगे अपने कस्टमर से। और कि पंद्रह जुलाई को इनका क्रॉस हुआ था, तो विद इन सेवन डेज क्या करेंगे? इंटीमेशन देंगे गवर्नमेंट को कि मेरा क्रॉस हो गया है टर्नओवर, अब मैं रेगुलर स्कीम में आना चाहता हूँ। अभी इसके बारे में आगे आएगा, रेगुलर स्कीम में मैं जाना चाहता हूँ। Turnover limit in case of composition levy for services हम पढ़ चुके टेन टू ए में फिफ्टी लाख रुपीज़ लिमिट है। जैसे एक hair stylist Billu barber has his salon in Delhi and Haryana making inter state supplies. अब यहाँ पे कौन है? एग्जाम्पल नंबर थ्री में यहाँ पे सर्विस प्रोवाइडर है, सैलून। इलस्ट्रेशन थ्री, बिल्लू है, ये कौन है? सर्विस प्रोवाइडर, सर्विस प्रोवाइडर। और ये कौन है? सैलून है इसका, salon, S A L O N, salon in Delhi and Haryana. In order to determine whether Billu is eligible to avail benefit of composition scheme for service, turnover of both the salon would be taken into account and same does not exceed, यानी कि इन दोनों का turnover in previous financial year less than equal to कितना होना चाहिए? फिफ्टी लाख, तभी वो एलिजिबल होगा फॉर कॉम्पोजिशन स्कीम।
Below can opt to avail composition scheme subject to fulfillment other prescribed condition for service for both the saloon in the current financial. वही इंटर स्टेट ना करता हो और क्या नाम है स्पेसिफाइड जो गुड्स है वो आठ उनका मैन्युफैक्चरर ना हो, ऐसे कंडीशन थी ना, वो भी साथ में चेक करेंगे। Further the option of registered person to avail composition for service shall lapse with effect from the day on which is aggregate turnover during financial exceed the threshold limit of rupees fifty lakh ten subsection three. कि जैसे इनका क्रॉस होगा इनको भी रेगुलर स्कीम में कन्वर्ट करना होगा। Registered person opting for composite scheme for goods should have an aggregate turnover 1.5 से 75 lakh rupees in case of 8 specified category states in preceding financial year can avail the benefit of said scheme for the current financial at the time of his aggregate turnover in current financial year does not exceed 1.5 CR, क्योंकि करंट ईयर में भी अगर 50 लाख इनका क्रॉस कर जाएगा तो इनको चेंज होना पड़ेगा रेगुलर स्कीम के अंदर। Similarly, a registered person opting for composition scheme for service should have an aggregate turnover 50 lakh. वही चीज़ बार बार दे रखा है यहाँ पर। Page number 3.51. Aggregate turnover under composition levy. The definition aggregate turnover as contained in section 26 of CGST general as below: taxable supply, exempt supplies, export of goods or service or both, interstate supply exclude inward supply on which tax is payable by person on RCM, tax including cess, ये सब इंक्लूड नहीं करने से हम पढ़ चुके हैं अपने एग्रीगेट टर्नओवर कैसे कैलकुलेट करना है। और computed all India basis for a person having same PAN, जैसे एक पर्सन का ये भी बिजनेस था, ये भी पर्सन उसी का बिजनेस था, तो उस पे ऑल इंडिया बेसिस पे एक पैन पर जितने बिजनेस कर रखे हैं सबका टर्नओवर काउंट करेंगे। Further explanation 1 to section 10 clarifies that for the purpose of computing aggregate turnover of registered person for determining his eligibility to pay tax under this section, aggregate turnover include value of supplies from, uh, 1st April of financial up to the date of his becoming liable for registered and exclude value of exempt supply of service by way of extending deposit. ये हम पढ़ चुके हैं, एक्सटेंडिंग डिपॉजिट ये सब इंक्लूड नहीं होगा। और टर्नओवर उसका एक तारीख से इसे पिछले साल चेक, चेक करना है 1.5 शेयर का टर्नओवर, तो पिछले 1 अप्रैल से लास्ट 31 मार्च तक चेक करेंगे। फिर on combined reading of the aforesaid provisions, the method of computing aggregate turnover purpose eligibility of registered person for the composition scheme can be depicted in a diagram as follows. फिर यहाँ पे एक डायग्राम दिया हुआ है, taxable supply, exempt supply, export, interstate supply, फिर exclude C G S T, I G S T, U T G S T, I G S T, value inward supply और tax payable by R C M, value exempt supply और सर्विस, ये सारी कुछ। The value of export and interstate supply are relevant only while determining the aggregate turnover of the preceding financial year.
ये सारा हमने भी यहाँ से स्टार्ट किया था, एग्जाम्पल टू से ये सब पढ़ा, थ्री पढ़ा, फिर ये सब नीचे आते हैं, यहाँ पे ये सब इंक्लूड होगा एग्रीगेट टर्नओवर में, section two sub section clause six में डिफाइन है। फिर ये सब पढ़ा, एक्सक्लूड होगा ये सब लोन वगैरह जो भी इंटरेस्ट आता है उसके ऊपर। फिर इंक्लूड क्या होगा, एक्सक्लूड क्या होगा, value exempt supply, R C M, C G S T, I G S T, include क्या होगा, taxable supply, export, exempt supply, inter state supplies. The value of export interest are relevant only while determining the aggregate turnover of the preceding financial year. This value are not relevant for determining aggregate turnover of the current financial year in which the composition supplier has opted composition levy, as is not permitted to make intra-state or export in the state financial year. देखिए एग्रीगेट टर्नओवर के वक्त हम ये सारी चीज़ें चेक करेंगे। फिर टेन टू ए है यहाँ पे। Rule 7 prescribe the rate at which is payable by registered person opting for composition levy. सारी चीज़ें यहाँ पे। फिर rate of tax in case of composition levy of for goods. A registered person opting for composition levy for goods shall pay tax included at prescribed rate. देखिए यहाँ पे अगर मैन्युफैक्चरर हो आप अदर देन इन 8 गुड्स के, उसमें ice cream, pan masala, tobacco, aerated water 4, fly ash bricks, fly ash aggregate, fly ash blocks 5, bricks of fossil mills और सिमिलर सिलिशियस अर्थ 6, बिल्डिंग ब्रिक्स 7, अर्थन और रूफिंग टाइल्स। तो आप कमीशन की में आ ही नहीं सकते इसके मैन्युफैक्चरर हो, अदरवाइज आपका 1% of the turnover in state और यूटी। अभी चेक करेंगे कि इसमें टर्नओवर इन स्टेट और यूटी कैसे निकालते हैं। फिर सप्लाई में रेस्टोरेंट सर्विस हो तो 5%, कि ढाई ढाई percent in the turnover of the turnover in state और यूटी। फिर एनी अदर सप्लायर, यानी कि यहाँ पे कौन आएगा, ट्रेडर। कौन आएगा, ट्रेडर। यहाँ पे क्या है, देखिए यहाँ पे क्या था, of the turnover in state और UT, of the turnover in state और यूटी। यहाँ पे क्या, of the turnover of taxable supplies of good service in state और यूटी, यानी कि ओनली टैक्सेबल सप्लाईज। यहाँ पे टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्ट दोनों आएगा, यहाँ पे ओनली टैक्सेबल आएगा, यहाँ पे टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्ट दोनों आएगा, यहाँ पे ओनली टैक्सेबल सप्लाईज आएगा। Student may no aggregate turnover preceding for irrelevant for the purpose of determining the eligibility to avail composition scheme, but the tax has to be paid in accordance with the applicable rate of the turnover. In case of third category registered person of in state duty, the concept on state composition levy has been explained subsequently in this chapter.
फिर tax payer Talaram is a manufacturer, कौन है manufacturer who has opted for composition levy having one unit A one in UP and another unit A two in MP. Total turnover कितना इनका इन प्रीसीडिंग फाइनेंशियल 115 यानी कि 115 लाख रुपए, यानी कि इस साल एक कॉम्पोजिशन स्कीम में एलिजिबल है। Turnover of unit A one A two in the first quarter of current financial year is 5 lakh and 10 lakh. Compute the amount payable and composition levy under section 10(1 10(2। अब देखिए एक क्वेश्चन है, अब यूपी में कितना है 85 लाख रुपीस और एमपी में कितना था 30 लाख रुपीस, यानी कि टोटल कितना हो गया इनका 115 turnover in previous financial year. यानी कि ये वाला हम चेक करेंगे इतना, ये हम चेक करेंगे क्या इस साल वो एलिजिबल है कि नहीं। तो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में टोटल टर्नओवर सारे यूनिट का मिला के कितने भी स्टेट में उनका 115 लाख से 115 लाख है, यानी कि 1.5 सीआर से कम है, तो इस साल वो एलिजिबल है। अब फर्स्ट क्वार्टर में कितना था 5 लाख, सेकंड क्वार्टर में 10 लाख टर्नओवर, 5 लाख 10 लाख, 5 लाख 10 लाख, टोटल 15 है। 5 लाख का 1% 5,000, 10 लाख का 1% 10,000, कितना हुआ ये 15,000। टोटल टैक्स कितना बनेगा इनका 15,000। वहीं अगर इस केस में जैसे, अ, ये रजिस्ट्रेशन ये मान लीजिए ये बाद में लेते, कितना जो भी इनके ऊपर 20 लाख 40 लाख उसके लिमिट के बाद अगर ये लेते तो इनको इस शुरू वाले 40 लाख तक टैक्स नहीं देना होता, जैसे मैंने आपको बता रखा है। अगर रजिस्ट्रेशन करवा ली तो इनको इतना टैक्स पे करना होगा। Illustration number second, tax payer Bhola Ram कौन है ट्रेडर। अब ट्रेडर पे कितना परसेंट है 1%, मैन्युफैक्चर ट्रेडर पर 1%। Who has opted for composition levy for goods और both taxable and exempt good, goods exempted by way of notification. It has one retail showroom कहाँ पे पंजाब में, और अनदर रिटेल शोरूम कहाँ पे है राजस्थान में। Both selling taxable as well as exempted goods, क्या दोनों ही टैक्सेबल और एग्जेम्प्टेड गुड्स सेल कर रहे हैं। Total term including taxable exempt of two showrooms in last financial year कितना 115 लाख। अब देखिए एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए हम टैक्सेबल, एग्जेम्प्ट, इंटर स्टेट सारा कुछ लेते हैं, लेकिन तो पहले देखते हैं कि एलिजिबल है कि नहीं। सारा कुछ लेके 115 लाख है, चाहे टैक्सेबल हो चाहे वो एग्जेम्प्ट हो, कितना 115 लाख रुपए, तो ये एलिजिबल होगा। पंजाब में 85, राजस्थान में 115 लाख एलिजिबल है। Turnover of showroom A one A two in first quarter of current financial year is 35 lakh. A one का 15 लाख, देखिए First quarter of financial is इतना, ए वन पंद्रह लाख और ए टू का कितना है बीस लाख। इसमें ए वन जो पंद्रह लाख, इसमें पाँच lakh from sale of taxable और ten lakh from sale of exempt goods, यानी कि पाँच लाख टैक्सेबल का है और पंद्रह लाख एग्जेम्प्ट गुड्स का है। फिर आता है ए टू बीस लाख, दस लाख का टैक्सेबल का है और दस लाख का एग्जेम्प्ट गुड्स का। हमें क्या करना है, लाइबिलिटी कंप्यूट करना है। जैसे मैंने आपको बता रखा है कि किसके ट्रेडर वाले केस में, जैसे यहाँ पे ट्रेडर वाले केस में ये कौन है, ट्रेडर, यहाँ पे ओनली टैक्सेबल सप्लाईज का वन परसेंट देना है आपको। यहाँ पे एग्जाम भी इंक्लूड है, यहाँ पे, यहाँ पे टैक्सेबल प्लस एग्जाम, यहाँ पे ओनली टैक्सेबल। अब देखिए कितना इनका पंद्रह लाख, पाँच लाख टैक्सेबल, बीस लाख, बीस लाख में दस लाख टैक्सेबल, पाँच lakh taxable turnover, taxable turnover in the first quarter, पाँच लाख दस लाख, पाँच लाख पंद्रह नहीं पाँच, क्योंकि दस तो एग्जाम्प्ट है इसमें और इसमें भी बीस में दस एग्जाम्प्ट है, तो कितने लेंगे पाँच और दस, पाँच का एक परसेंट पाँच हज़ार, दस का एक परसेंट दस हज़ार, एक परसेंट पंद्रह हज़ार रुपये इनकी लाइबिलिटी बनेगी। A supplier other than manufacture restaurant service provider कौन, trader, eligible composition levy under section ten one ten two has to pay tax one percent of turnover only taxable supplies of goods and service in the state. तो इसको आप नोट कर लीजिए, अदरवाइज आप यहाँ पे गलती कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप कौन हो मैन्युफैक्चरर या आप कौन हो रेस्टोरेंट सर्विस प्रोवाइडर, आपको कितना देना है, आपको देना है एक परसेंट, आपको कितना देना है फाइव परसेंट, और ये किसका देना है of the turnover in state और union territory, of the turnover in state और टेरिटरी। और आप कौन हो, अगर आप हो ट्रेडर तो भी आपको कितना देना है एक परसेंट, लेकिन एक परसेंट किस चीज़ का देना है, ये आपको देना of turnover of taxable supplies. यहीं पर बच्चे गलती करते हैं, तो taxable supplies of goods और सर्विस इन स्टेट और यूनियन टेरिटरी। यहाँ पे टर्नओवर में क्या आएगा, टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्ट दोनों आएगा यहाँ पर, लेकिन यहाँ पे क्या है टैक्सेबल सप्लाई, यहाँ पे टर्नओवर नहीं लिखा, टर्नओवर ऑफ टैक्सेबल सप्लाई, यहाँ पे लिखा ऑफ the turnover, turnover में टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्ट दोनों आएगा। तो इसको भी आप लोग नोट कर लीजिए यहाँ से।
साथ में ये भी ले लीजिए कौन है, बस सर्विस प्रोवाइडर है। अगर सर्विस प्रोवाइडर तो कितना परसेंट है, 6%। और यहाँ भी क्या है, of the turnover in state और यूटी। खाली ट्रेडर वाले केस में टैक्सेबल सप्लाईज का है, अदरवाइज जिसमें टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्ट दोनों काउंट होगा।
Rate of tax in case composition levy for services कितना है? 3% of turnover supplies of good service in state और UT. Tax payer Padmavati is a salon stylist who has opted for composition levy service having one branch in Basant Kunj Delhi, another branch in B2 in Gurugram Haryana. एक है दिल्ली में, एक है हरियाणा में। Total turnover two branch in last financial 45 lakh rupees, 25 lakh rupees एक का और 20 लाख रुपीज़ एक का, यानी कि वो एलिजिबल है यस, क्योंकि 50 लाख का टर्नओवर क्रॉस नहीं हुआ है।
बी वन में पच्चीस लाख, बी टू में बीस लाख, पैंतालीस लाख, पचास लाख की लिमिट है सर्विस प्रोवाइडर टेन सबसेक्शन टू वाले केस में, तो एलिजिबल है यस। फिर turnover of branch B one and B two first quarter of current financial year five lakh ten lakh rupees, इसका फाइव लाख रुपीज़ बी वन का और बी टू का क्या है टेन लाख रुपीज़, कितना है फिफ्टीन लाख रुपीज़। अब फाइव लाख का वन परसेंट कितना होता है फाइव थाउजेंड, तो सिक्स परसेंट कितना हुआ थर्टी थाउजेंड। टेन लाख का वन परसेंट कितना होता है ten thousand, six percent sixty thousand. ये सब आप कैलकुलेटर में कैलकुलेट कर सकते हैं। You are allowed to carry calculator in your exam. Total कितनी लायबिलिटी आई ninety thousand rupees. As seen above, since the tax under composition scheme has to be computed as a specified percent of turnover in state or UT, it is, it is pertinent to understand what is turnover in state or UT. Turnover in state or UT under composition levy section 10 नहीं section 2 clause 112 read with explanation 2 to section 10. A person turnover in state or UT means aggregate value of all taxable supplies excluding value of inward supply on which tax is payable by person or RCM and, and excluding ये है एग्जाम्पल एंड में देखिए ब्रैकेट यहाँ पे ब्रैकेट फिनिश हो गया। एक्सक्लूड क्या रखा है आरसीएम वाला, क्योंकि आरसीएम वाला किसी और की क्या है लाइबिलिटी है, मतलब किसी और की क्या है सेल है, हमें खाली उसको पे करना है अलग से जो भी रेट एप्लीकेबल होगा, लेकिन हमारे टर्नओवर में काउंट नहीं होगा। And include exempt supplies made within a state और union territory by taxable person, export of goods और सर्विस और बोथ, इंटर सप्लाई गुड्स और सर्विस और both made from the state duty by state taxable but excludes central tax, state tax, union territory और इंटीग्रेटेड टैक्स। इसको आप पढ़ लीजिए एक बार। Further explanation to section 10 clarify the purpose of determining tax payable by person under this section. The expression turnover state duty shall not include value of अगर वो रजिस्टर्ड हो चुका था क्या एक अप्रैल से तो काउंट करेंगे, अदरवाइज एक अप्रैल से when you become liable, मान लीजिए लिमिट कितने ट्वेंटी लाख या फोर्टी लाख, तो ट्वेंटी लाख तक काउंट नहीं करेंगे। और जो डिपॉजिट वाला वो भी काउंट हम नहीं करेंगे। On combined reading aforesaid provision the method of computing turnover state UT for paying tax composition scheme can be depicted in a diagram on the next page. Turnover in state और UT. All taxable supplies and exempt supplies made within state or UT. While compute turnover in state UT of supplier other than manufacturer, restaurant service provider, कौन है trader. Auxiliary for uh, for goods trader, the exempt supply will not be taken into consideration, क्योंकि ट्रेडर वाले केस में सिर्फ हम क्या लेंगे टैक्सेबल सप्लाई। क्या इंक्लूड नहीं करेंगे C G S T, S G S T, U T G S T, I G S T, cess. Value of inward supply on which tax is payable under R C M, ये भी नहीं करेंगे। और फर्स्ट अगर देखिए मैंने बताया अगर आप इस साल में पहले ही रजिस्टर्ड हो गए, पहली तारीख को जिस जिस भी रजिस्टर्ड हो गए उस दिन से आपका मीटर चालू हो जाएगा, जैसे अभी हमने एग्जांपल किया। लेकिन मान लीजिए बीस लाख तक आपको रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं होती, तो वही बता रहे first day of April financial and कब you become liable for registration. मान लीजिए आप बीस लाख या चालीस लाख के लिमिट में आते हैं तो चालीस लाख तक का हम काउंट नहीं करेंगे, क्योंकि आपने मैंडेटरी भी नहीं था और आपने रजिस्ट्रेशन लिया भी नहीं। लेकिन आप अगर आपने ले लिया होता तो उसको भी इंक्लूड करके चलेंगे आपका लाइबिलिटी निकालने के लिए। फिर वही एक्सटेंडेड डिपॉजिट इंटरेस्ट वाला जो है वो भी नहीं लेंगे। A photographer Champak has commenced providing photography service in Delhi from April this year. His turnover for various quarter till December इतना, अप्रैल से जून बीस लाख, जुलाई से सितंबर तीस लाख, अक्टूबर से दिसंबर बीस। In the given case Champak has started the supply of service in current financial year, aggregate turnover in preceding financial is nil, यानी कि वो इस साल एलिजिबल था, एलिजिबल है क्योंकि पिछले ईयर जीरो थी, यानी कि जो भी लिमिट है इसके ऊपर कितने की लिमिट पचास लाख की, उससे ये कम है, क्योंकि कौन है फोटोग्राफर, ये क्या था फोटोग्राफी की सर्विस देता है। Current he eligible for composition scheme and he become liable for registration when his aggregate turnover exceeds twenty lakh. अगर गुड सर्विस दोनों करते हो तो बीस लाख और खाली गुड्स करते हो तो चालीस लाख। अब देखते हैं आगे पढ़ते हैं। While registering under GST he offer cooperation for services for determining his turnover state UT payment of tax under composition scheme for service turnover April June quarter 20 shall be excluded as the value supplies from first day of April of a financial up to the date when such person become liable for registration under this act are to be excluded for this purpose. On next 20 lakh, 30 lakhs, यानी कि ही कमेंट्स, देखिए पिछले साल वो एलिजिबल था, इसने बता दिया, और इस साल उसने अप्रैल से स्टार्ट कर दिया। अप्रैल तक दिस ईयर हिज टर्नओवर कितना था? 20 लाख। उसने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया, तो उसको कब से टैक्स देना है? 20 लाख के बाद, यानी कि 30 लाख पे उसको टैक्स देना है। और इस 20 लाख पे रेगुलर स्कीम है, क्यों? 20 30 50, इस साल भी 50 लाख की लिमिट भी चेक करना होगा, वो उसने क्रॉस कर दिया। और यही शुरू से रजिस्ट्रेशन लेता उसको 20 लाख पर भी देना पड़ता, लेकिन मैंडेटरी नहीं होता रजिस्ट्रेशन। तो उसने कब लिया? 20 क्रॉस होने के बाद, यानी कि नेक्स्ट 30 लाख पे उसको 6% देना है और बाकी 20 लाख पे उसको एज रेगुलर स्कीम। तो इसको बाद फिर से पढ़ते हैं। In the given case Champak has started supply service in current financial year, his aggregate turnover in preceding financial year is nil, यानी कि उसने इसी साल बिजनेस स्टार्ट किया है। In the current financial he is eligible for composite scheme for services, right. He become eligible for registration when his aggregate turnover exceeds 20 lakh rupees. क्या बोला? He become eligible for registration when his aggregate turnover exceeds 20 lakh rupees. While registering under GST, he opt for composite scheme for services. उसने जब उसका लिमिट एक्सीड हो गया 20 लाख तो वो लाइबल हो गया, तब उसने क्या किया? रजिस्टरिंग किया जीएसटी में और क्या ऑप्ट किया? कंपोजिशन स्कीम। तो यानी कि शुरू के 20 लाख पे इसको एक रुपया भी टैक्स नहीं देना है। For determining turnover state for payment of tax under composition scheme, turnover April June quarter 20 lakh shall be excluded. क्यों? क्योंकि उसने 20 लाख की लिमिट क्रॉस होने के बाद रजिस्ट्रेशन लिया है। Up to the date become liable for standard is excluded for this purpose. और नेक्स्ट 30 लाख टर्नओवर जुलाई टू सितंबर, क्या जुलाई से सितंबर 30 लाख पे ही shall pay 6%, C 3% C G S T, 3% S G S T. कितना? 30 लाख का 6%, 10 लाख का 6% 60,000 और 30 लाख का 180,000, 90 90 180,000। By the end of July September quarter his aggregate turnover कितना क्रॉस कर गया? 50 लाख तक पहुंच गया। अब इसको किस में जाना होगा? रेगुलर स्कीम में। His option to avail composite scheme for service shall lapse, कब हो जाएगा? लैप्स होगा by the end of July September quarter and thereafter he required to pay tax at normal rate 18%। Photography में कितना परसेंट है? 18%। Tax payable for October December quarter is 20 lakh का 18%, कितना? 20 लाख का 18%, 3,60,000। While computing, ये यहाँ पे क्रॉस है ना, यहाँ पे star. While computing aggregate turnover for determining Champak eligible to pay tax under composite scheme, value of supply from the first day of April of a financial year up to the date when such person become liable for under this act, turnover April June quarter are included. Who are not eligible to opt for composition scheme. अब कौन एलिजिबल नहीं है, अब सब पढ़ चुके हैं, पर आप भी इसको पढ़ लीजिए, फिर मैं आपको बता देता हूँ। ये Who are not eligible to opt for composition scheme. Registered person who is not eligible for composition scheme for goods. Supplier engaged in making supply goods service which are not liable to tax. Alcohol, liquor for human consumption, 5 petrol products, then he will not be eligible for composition scheme. Engage in interstate outward supply. Person supplying goods through ECO. ये हमने बात कर, इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। यहाँ पे गुड्स कट चुका है, गुड्स काट दीजिए यहाँ पे, तो आप एलिजिबल हो जाओगे। मैन्युफैक्चर यानी कि गुड्स वाले केस में एलिजिबल हो और सर्विस वाले केस में एलिजिबल नहीं हो। मैन्युफैक्चर आइसक्रीम, पान मसाला, टोबैको, एरेटेड वाटर चार, fly ash bricks, fly ash aggregate, fly ash blocks पाँच, ब्रिक ऑफ फॉसिल मिल्स और similar siliceous six, building brick seven और अर्थन और roofing tiles eight. Who is either C T P और N R T P. Supplier service save as provided in section ten one, refer description below diagram. Not if for service, same ये सर्विस वाले केस में सेम, ये वाला भी सेम है, ये भी सेम है। यहाँ पे manufacture notified goods of supplier of notified service same यहाँ पे सप्लाई हुए एज सी टी पी और एन आर टी पी, तो भैया नहीं होंगे। लेकिन पहले आपको चेक करना है कि आप टेन वन वाले में एलिजिबल हो कि नहीं। अगर टेन वन वाले में एलिजिबल हो तो आप टेन टू ए में नहीं जा सकते। जब आप टेन वन वाले में, जैसे आप कोनो सर्विस प्रोवाइडर, तो आप टेन वन में एलिजिबल नहीं हो, फिर किस में आओगे आप टेन टू ए वाले में। लेकिन अगर आपको टेन वन एलिजिबल हो आप उसके, तो आप टेन टू ए में नहीं आएगी, क्योंकि ten two A special service वालों के लिए, अदर देन रेस्टोरेंट सर्विस वालों के लिए। टी सी एस वाला चैप्टर हमारा फोर्टीन है मॉड्यूल टू में। There is no restriction on composite supply to receive interstate inward supplies of goods और सर्विसेज। कंपोजिशन डीलर को इंटर स्टेट सप्लाई करने के लिए मना किया, लेकिन आप इंटर स्टेट यानी कि कोई दिल्ली में हो तो आप पंजाब से इनवर्ड सप्लाई की परचेज कर सकते हो। परचेज में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। क्या परचेज में रिस्ट्रिक्शन नहीं, ओनली सप्लाई में रिस्ट्रिक्शन है inter state. A person engaged in marginal supply service other than restaurant service are eligible for composition levy for goods. Second provided to section 10 read with section 10 2A.
The composition scheme for goods can be availed in respect of goods and only one service, namely restaurant service. There are cases where manufacturer trader is also engaged in supply of service other restaurant service. अगर ट्रेडर मैन्युफैक्चर सर्विस कर रहा है तो हमने पढ़ा लिमिट है उसके लिए। The percentage of such supply service is very small as compare to the supply of goods. There may be also cases where a restaurant service provider is also engaged in supply of small percentage of other services. इसको आप पढ़ लीजिए एक बार। With a view to enable such taxpayer to avail of benefit composition scheme for goods, second provided to section 10 permit marginal supply of service other than restaurant service, not supplying alcohol liquor for human consumption for a specified value along with supply of goods or restaurant service as the case may be. Limit क्या है? 10% of the turnover state in the preceding financial year. क्या preceding financial year? मान लीजिए आपका दिल्ली में था, यूपी में था, तो दिल्ली का जो टर्नओवर था उसका 10% और 5 लाख which ever is higher आप इस करंट ईयर में उतना ही आप सप्लाई मैक्सिमम कर सकते हैं, whichever is higher. Turnover registered person opting for goods 50 lakh we can supply the restaurant to maximum. It can be interpreted that where the turnover for a registered person opting for composition scheme for goods is up to 50 lakh in the preceding financial year. He can supply other than restaurant service up to a maximum value of 5 lakh in the current financial year. वही पिछले साल में 50 लाख था तो 50 लाख का 10%, 5 लाख और 5 लाख which is higher 5 lakh. Where the turnover of a registered person opting for composition scheme is more than 50 lakh and up to 1.5 share in the preceding financial year, he can supply service current five कितना कर सकता है वो 1.5 CR का 10%, 15 लाख और 5 लाख बीच बजे 15 लाख। फिर एग्जाम्पल आ गया, Ram Sevak is engage for supply of goods, right. His turnover preceding financial कितना है 60 लाख रुपीस। कहाँ पे including supply of goods turnover कितना है प्रीसीडिंग 60 लाख, यानी कि एलिजिबल है, yes. Since aggregate turnover in the preceding financial does not exceed 1.5 crore, कितना टर्नओवर था 60 lakh, eligible for composition scheme for goods in current financial year. अब वो कितना सर्विस दे सकता है 60 लाख का 10%, क्योंकि प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का 10%।
of preceding financial year. 5 lakh, whichever is higher. He can supply service up to value of 6 lakh in current financial year. If the value of service supplied exceeds 6 lakh, he become ineligible for composition scheme for goods and has opt out the same. तो ऐसे उसका सिक्स, सिक्स लाख क्रॉस करेगा उसको कंपोजिशन स्कीम छोड़ना पड़ेगा, चाहे उसका टर्नओवर 1.5 से कम हो, क्योंकि मैक्सिमम उसने सर्विस की लिमिट क्रॉस कर दिया। Interest income to be excluded for determining value of turnover in state UT, ये हम पढ़ चुके हैं, एक ही चीज़ को बार बार दिया हुआ है। Business tend to have, uh, save invest money in the form of deposit, loan और advance. However this way get engage in supply of service by extended deposit. इसी के बारे में यहाँ पे बता रहे हैं। Service other than restaurant, the income from such service cause the value of service supplied to exceed the value referred in second proviso to sub, uh, 10 subsection 1। तो अगर इसको इंक्लूड करेंगे तो मान लीजिए यहाँ पे 6 लाख, मान लीजिए 1 लाख टर्नओवर, तो कितने सर्विस दे पाता, 5 ही लाख। तो इसको हमने एक्सक्लूड किया, जो इंटरेस्ट वाले को, इसको कैलकुलेशन में हम लोग नहीं लेंगे कॉम्पोजिशन स्कीम में। नो डेट सर्विस बाय ये हमने पढ़ लिया, उसी को दिया यहाँ पे। Loans by interest discount are exempt from GST, discuss in detail. देखिए जो सर्विस दे रहे हैं हम किसको डिपॉजिट करके हमको क्या मिला, लोन का, ये वैसे भी एग्जाम कर रखा है चैप्टर एग्जाम्पशन वाले चैप्टर में, तो इसको चैप्टर 5 में हम लोग पढ़ेंगे। क्रॉस करेगा तो कॉम्पोजिशन ऑप्ट आउट करके, ऑप्ट आउट मतलब छोड़कर कंपोजिशन को हम छोड़ना पड़ेगा। The second proviso to clarify purpose of second to the value of supply exempt supply by the value of supply of exempt services by by extended deposit, right? Registered person opting for supply other than this 10 or 5% which are higher right while computing value service as referred in test loan deposit. The proviso related to composition levy discussed hereafter are applicable for both composition for goods as well as composition levy for services. अब आप यहाँ तक कौन सा है पेज नंबर 3.61 यहाँ तक आप पढ़ सकते हैं। कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं यहाँ पे।
Person opting for composition levy has to comply with the following. He shall pay tax under section 9394 reverse charge on inwards goods service और बोथ। चाहे वो गुड्स वाला हो, चाहे वो सर्विस वाला हो, चाहे वो मैन्युफैक्चरर हो, ट्रेडर, रेस्टोरेंट सर्विस प्रोवाइडर हो या सर्विस प्रोवाइडर हो, अगर वो 9394 के में अगर उसको आर सी में टैक्स पे करना पड़ता है तो उसको पे करना पड़ेगा। वो C T P N R T P नहीं होना चाहिए। टैक्स कलेक्ट नहीं करेगा, बिल ऑफ सप्लाई इश्यू करेगा। He shall mention the word composition taxable person. वो बाहर एक बोर्ड भी लगाएगा, जिसके पास रजिस्टर हो तो उसको एक बाहर बोर्ड लगाना होता है, उस पर फर्म का नाम, mobile number, G S T N number, address लिखना मैंडेटरी है, अदरवाइज फाइन लग जाएगा। तो आप बोर्ड पे साथ में ये भी लिखवा दोगे कि I am a composition taxable person, ताकि बाहर से ही नज़र आ जाए कि आप कॉम्पोजिशन टैक्सेबल पर्सन हो। ऑन एवरी नोटिस और sign board displayed at a prominent place at his principal place of business and at every additional place और प्लेस ऑफ बिजनेस। जहाँ जहाँ से भी आप बिजनेस कर रहे हो आपको उस बोर्ड पे लिखना होगा I am a composition taxable person, other details के साथ में जो नज़र आना चाहिए। Goods held where the, uh, where the goods held in stock by him are liable to be taxed under RCM under 9 for the tax there has been paid under reverse charge. In addition to the above condition, a registered person opting for composition scheme for goods must not be engaged in manufacture of goods. वही कौन से गुड्स में नहीं होना चाहिए, वही ice cream, pan masala, tobacco, aerated water, fly bricks, bricks of fossil mills, building bricks, earthen and roofing tiles. अब हम आ चुके हैं यहाँ पे, ऊपर आप पढ़ लीजिए, कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं हमको। Intimation opting for composition levy rule 3 and rule 4। अब यहाँ से थोड़ा इम्पोर्टेंट है, इसको यहाँ से आप इसको हम नोटिंग भी कर सकते हैं यहाँ तक, ये पढ़ते हैं इसको भी। Intimation by person applying for any person who is not registered and applies for registration may give an option pay tax under composition levy in part B of registration form.
Form G S T R G zero one. देखिए, जब भी आप जी एस टी में रजिस्ट्रेशन लेने जाएंगे तो आपको क्या करना होगा, form G S T R E G zero one. इसमें दो पार्ट होते हैं, पार्ट ए और एक पार्ट बी। पार्ट ए क्या होता है, वो उसमें बेसिक डिटेल डाल के आप अपना T R N number, temporary reference number आप जनरेट कर लेते हैं। फिर उसके बाद आप क्या फिल करते हैं, पार्ट बी। जैसे अपने अपना पैन कार्ड, अपना नाम, PAN card, mobile number, email ID, basic detail file करके पार्ट ए में आपने टी आर एन नंबर जनरेट किया। अब टी आर नंबर से आप क्या जनरेट करोगे अपना, और क्या फिल करोगे आप, पार्ट बी। वो पार्ट बी में आप वहाँ पे बताओगे कि मैं कॉम्पोजिशन स्कीम ऑप्ट करना चाहता हूँ, वहाँ पर आपसे ये पूछेगा। The same shall be considered as an intimation to pay tax under composition levy. Such intimation shall be considered only after the grant of registration to the applicant. The option to pay tax under composition levy shall be effective from the date from which registration is effective. The option to pay tax under composition levy shall be effective from the date from which registration is effective. जिस भी डेट से आपको रजिस्ट्रेशन मिलेगा वही डेट आपकी क्या हो जाएगी, इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन। हो सकता है मान लीजिए आपने 1 जुलाई को अप्लाई किया और रजिस्ट्रेशन आते आते 10 या 15 जुलाई आ गया, तो आपको 15 जुलाई इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन आपका होगा। Registration shall be effective from the date on which person become liable to registration where such application has been submitted within a period of 30 days from such date. यहाँ पे क्या है कि जब आप फर्स्ट टाइम क्या वॉलंटरी बेसिस पे आप अप्लाई कर रहे हो, जब आपको रजिस्ट्रेशन मिलेगा तो जो डेट होगी वो मानेंगे, लेकिन shall be from the person become liable to register. मान लीजिए आपने 20 लाख का लिमिट क्रॉस कर लिया, मान लीजिए आपने क्रॉस किया 1 जुलाई को, राइट। अब आप क्या करोगे, अप्लाई करोगे, कितना, किसको, जीएसटी नंबर के लिए अप्लाई करोगे 30 डेज के अंदर। तो registration shall be effective from the date on which person become liable to registration where application for registration submitted within a period of 30 days. यानी कि आपने 1 जुलाई से का आपका टर्नओवर क्रॉस हुआ है 20 लाख, तो 1 जुलाई को आपने अप्लाई कर दिया। अब यहाँ से 30 दिन के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना होगा। और जैसे रजिस्ट्रेशन आएगा, कब से इफेक्टिव हो गया, 1 तारीख से। क्यों, भले रजिस्ट्रेशन आपको 20 तारीख को मिला हो, क्योंकि आपने लिमिट कब क्रॉस हुआ आपको 1 जुलाई को, और आपने कब अप्लाई किया 1 जुलाई को, 30 डेज के अंदर आपने अप्लाई कर दिया। और यहाँ पे क्या था, न्यूली आपने अप्लाई किया, तो जब सर्टिफिकेट मिलेगा रजिस्ट्रेशन का तब से आपको रजिस्टर्ड माना जाएगा। Application for has been submitted by the applicant after the expiry of 30 days. मान लीजिए आपने 30 डेज के बाद अप्लाई किया, from the date of is become liable for registration, the effective date of registration shall be the date of the grant of registration. ये जो हमारा चैप्टर 9 रजिस्ट्रेशन के उसमें बहुत डिटेल में उसमें यही सब, अ, बातों, अ, चीज़ से रिलेटेड सारी बातें वहाँ पे। तो पहला केस कि आपने वॉलंटरी बेस पे किया, वॉलंटरी बेस पे, तो जब आपका रजिस्ट्रेशन आ जाएगा जिस डेट को, वो हो गया आपकी इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन। आप बिजनेस कर रहे हैं, इन दोनों केस में आप बिजनेस कर रहे हैं, जैसे आपका लिमिट क्रॉस हुआ उसके तीस दिन के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म भरना है। तो मान लीजिए आपने तीस दिन के अंदर भर दिया, तो registration where application has been submitted within the period of thirty days the person become liable for registration. यानी कि मान लीजिए आपने एक तारीख को आपका टर्नओवर क्रॉस हुआ बीस लाख का, तो आपको तीस जुलाई के अंदर यानी तीस दिन के अंदर भरना है। अगर आपने तीस तीस, थर्टी डेज के अंदर अप्लाई कर दिया रजिस्ट्रेशन के लिए, तो आपका इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन क्या बनेगा, एक तारीख दिन आप बिकम लाइबल फॉर रजिस्ट्रेशन। लेकिन मान लीजिए आपने कब अप्लाई किया, पाँच अगस्त को, एक महीने बीत जाने के बाद, तो आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जिस दिन आएगा, मान लीजिए आया पंद्रह अगस्त को, तो आपको पंद्रह अगस्त आपकी इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मानी जाएगी, क्योंकि जिस दिन आपका ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन होगा। अगर आप एक महीने के अंदर नहीं करेंगे तो आपको फाइन पेनल्टी भी लग सकता है। Intimation by registered registered person who opt to pay tax under composition levy shall electronically file an intimation in prescribed form of the GST Common Portal. The intimation shall be prior to the commencement of financial for the said option is exercised. ये क्या बोल रहा है कि अगर registered person who opt to pay tax under composition scheme, देखिए आप कॉम्पोजिशन स्कीम में हो तो रेगुलर में आप कभी भी जा सकते हो साल के स्टार्टिंग में। अगर आप कॉम्पोजिशन स्कीम लेना चाहते हो तो फर्स्ट टाइम लीजिए आप, अदरवाइज़ अगर आपने रेगुलर में लिया और कॉम्पोजिशन में जाना चाहते हो तो आपको पूरा साल ख़त्म होने तक वेट करना होगा। जब नेक्स्ट ईयर स्टार्ट होगा तभी आप कॉम्पोजिशन स्कीम में जा सकते हो, और उसके एक डेढ़ महीना पहले आपको ऑप्शन मिल जाएगा आपको अप्लाई करने के लिए कि फरवरी या मार्च तक आप अप्लाई कर दो कि मैं अप्रैल से नेक्स्ट ईयर से कॉम्पोजिशन स्कीम में जाना चाहता हूँ, आप बीच में ऑप्ट नहीं कर सकते। तो जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, आप क्या सर्च करेंगे W W W dot G S T dot G O V dot in, ये क्या आपका जी एस टी पोर्टल। यहाँ से आप लॉगिन करके अपना, आपके पास लॉगिन I D password है तो आप यहाँ से इसको लॉगिन कर सकते हो। होम पर जाएंगे आप तो यहाँ पे नीचे देखिए, यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक पॉपअप चल रहा है, यहाँ पर ये देखिए tax payer can opt for composition scheme for the financial चौबीस पच्चीस, कौन सा चल रहा है अभी तेईस चौबीस, ये ख़त्म होने वाला है मार्च में। तो फॉर फाइनेंशियल चौबीस पे जो आने वाला है by accessing the GST portal which will be open up to इकतीस मार्च, यानी कि इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक ओपन रहेगा। कैसे कर सकते हो, Navigation service registration application to opt for composition levy and file form कौन सा C M P zero two, file form C M P zero two आप फाइल करके अपने, मान लीजिए आप रेगुलर स्कीम में हो इस तेईस चौबीस में और आप जाना चाहते हो कॉम्पोजिशन स्कीम में चौबीस पच्चीस में, तो आपको मार्च से पहले आपको ऑप्ट के लिए form C M P zero two file करना होगा, क्योंकि आप रजिस्टर्ड हो और आपको कॉम्पोजिशन स्कीम में जाना है तो पूरे साल के लिए जाना होगा, मतलब साल के शुरू होने से पहले यानी कि एक अप्रैल से ही जाना होगा। लेकिन आप कॉम्पोजिशन रेगुलर में कभी भी जा सकते हो, मिड में भी, लेकिन फर्स्ट टाइम है तो आप कभी भी फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन ले रहे हो तो आप चूज़ कर सकते हो कॉम्पोजिशन स्कीम को, लेकिन रेगुलर में हो तो आपको एक अप्रैल से ही मिलेगा, वो भी नेक्स्ट ईयर के। तो आपको C M P zero two file करना होगा। यहाँ पे how can you opt for composition scheme, ऐसे बहुत सारे यहाँ पे आर्टिकल्स दिए हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे। जैसे यहाँ पे देखिए C M P zero eight जनवरी से मार्च, कॉम्पोजिशन स्कीम वालों को क्या भरना होता है C M P zero eight. इसकी लास्ट डेट क्या होती है, क्वार्टर एंड के बाद जो नेक्स्ट मंथ होता है उसके एटीन, क्या एटीन तक। इसको आप लोग पढ़ सकते हैं। कहाँ गया, आया नहीं, आ गया। सर्विसेज में, रजिस्ट्रेशन में, application to opt for composition levy and file form C M P zero two. अभी देखिए मैंने एक पर्सन का यहाँ पर लॉगिन किया है और ये पर्सन कहाँ पे, लखनऊ में रजिस्टर्ड है। डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन क्या है इनका, एक मार्च 2023, और ये प्रोप्राइटरशिप में रजिस्टर्ड है और इनका रजिस्ट्रेशन टाइप क्या है, रेगुलर, यानी कि कॉम्पोजिशन डीलर नहीं है, कॉम्पोजिशन स्कीम में ये रजिस्टर्ड नहीं है, रेगुलर स्कीम में रजिस्टर्ड है। अगर ये चाहे तो तेईस चौबीस ख़त्म होने वाला है इकतीस मार्च को, इकतीस मार्च से पहले इनको C M P zero two file करके ऑप्ट करना पड़ेगा कॉम्पोजिशन स्कीम के लिए। अगर ये कॉम्पोजिशन स्कीम में जाना चाहते हैं तो फिर इनको चौबीस पच्चीस के लिए क्या मिल जाएगा, कॉम्पोजिशन स्कीम। तो क्या वहाँ पे था अपना सर्विसेज में, तो ये रहा सर्विसेज डैशबोर्ड, ये है सर्विसेज। सर्विसेज में आप क्लिक कीजिए, यहाँ पे सर्विसेज में, सर्विसेज में क्या था वहाँ पे रजिस्ट्रेशन में, सर्विसेज के बाद क्लिक किया रजिस्ट्रेशन में, रजिस्ट्रेशन में आप क्लिक करेंगे, ये देखिए सर्विसेज, सर्विसेज में कहाँ पे रजिस्ट्रेशन में, रजिस्ट्रेशन में देखिए ऑप्शन आ रहा है कि यहाँ पे, यहाँ पे application for filing clarification, track application status, application to opt for composition levy. जी हाँ, देखिए ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है application to opt for composition levy. तो यहाँ पे इसको आप क्लिक कीजिए, यहाँ पे option number application for to opt for composition levy. देखिए रेगुलर में, और मान लीजिए हम विड्रॉल करते हैं कॉम्पोजिशन लेवी से, तो देखिए क्या ऑप्शन आता है, option application for withdrawal from composition. इसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, you have not opted for composition levy, you can not file intimation application for withdrawal from composition levy. निकलने के लिए क्या फाइल करना होता है, GST C M P zero four, और आने के लिए क्या फाइल करना पड़ता है, GST C M P zero two. ये रेगुलर में है तो उनके बाद ऑप्शन आएगा ही नहीं। अब, अब ऑप्शन पर आते हैं अपने application to opt for composition levy, इस वाले ऑप्शन पर हम इसने वो यहाँ बता दिया है कि registered person shall be eligible to opt if is not manufacture of such goods as may be notified by government on recommendation of council. यानी कि वही ice cream, pan masala, tobacco, aerated water, fly ash bricks, brick of fossil fuel, building bricks, earthen और रूफिंग टाइल्स। अगर आप इनके मैन्युफैक्चरर नहीं हो तो क्या हो, आप एलिजिबल हो। Confirm that I am not in the business of manufacturing of any other commodity. तो यहाँ पे आप टिक कीजिए, यहाँ पे आपने टिक किया, फिर यहाँ पे आप बताइए, फिर यहाँ पर बताइए आप कौन मैन्युफैक्चरर हो अदर देन जो अबव गुड्स है उनको छोड़ के, या आप रेस्टोरेंट सर्विस प्रोवाइडर या any other supply eligible for composition levy.
और आप ऑप्शन सेलेक्ट करके अपना ओटीपी डाल के आप इसको सबमिट कर सकते हो ईवीसी के थ्रू आप।